जय श्री श्याम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। अगर आप अपने जून 24 में CA Foundation का अटेम्प्ट निकालना चाहते हो तो बेटा RTP करना बहुत ज़रूरी है, रिवीजन टेस्ट पेपर। ICAI ने रिसेंटली जून 24 एग्जाम के लिए RTP रिलीज किया है, उसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो मेक श्योर आप पूरी वीडियो ध्यान से देखिए एंड सारे क्वेश्चंस को अच्छे से समझेंगे, क्योंकि हम एक एक क्वेश्चन को डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करेंगे।
सबसे पहले हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर वन जो है आपका इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क से। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है what do you understand by Indian judicial system and what are its various functions. तो इंडियन जुडिशियल सिस्टम का मीनिंग बताना है और फंक्शंस बताने हैं। तो बेटा जो आपके कोर्ट्स होते हैं ना, वही होते हैं आपके इंडियन जुडिशियल सिस्टम का पार्ट। तो it is a branch of government जिसके थ्रू लॉ को एनफोर्स कराया जाता है, कानून का पालन हो ये बात देखी जाती है। इसके अलावा कोर्ट्स ही हैं जो डिस्प्यूट को रिजॉल्व कराते हैं। तो basically regulation of law, interpretation of law, कानून को कैसे इंटरप्रेट करना है, जो लिखा है वो उसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, ये भी कोर्ट्स ही देखते हैं। किस बात को किस सेंस में समझ के चलना है ये भी कोर्ट्स देखते हैं। इसके अलावा जो आपका डिस्प्यूट है, लड़ाई झगड़ा है, उसको भी कौन सॉल्व कराता है, सॉर्ट कराता है, कोर्ट्स, राइट। कोर्ट्स जो ऑपरेट करते हैं ये एक हायरार्की में ऑपरेट करते हैं। सबसे पहले होता है आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर आता है आपका हाई कोर्ट, फिर आता है आपका सुप्रीम कोर्ट। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के साथ ही आप मेट्रोपॉलिटन कोर्ट भी एक लिख लेंगे। तो सबसे ऊपर है सुप्रीम कोर्ट, फिर है आपका हाई कोर्ट, फिर आता है आपका डिस्ट्रिक्ट और मेट्रोपॉलिटन कोर्ट, राइट। डिस्ट्रिक्ट और मेट्रोपॉलिटन सेम लेवल पे होते हैं, मेट्रोपॉलिटन कोर्ट होते हैं मेट्रोपॉलिटन सिटीज में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं बाकी सिटीज में, राइट। चलिए तो इसी को हम पढ़ते हैं एक बार। Indian judicial system is a branch through which which through through which the enforcement of law resolves dispute between citizens और between citizens and the government. लोगों के बीच में वाद विवाद है तो वो भी इंडियन जुडिशियल सिस्टम सॉल्व करता है। लोगों और कानून के बीच में या सरकार के बीच में कोई बहस है तो वो भी आपका कोर्ट में ही सॉल्व होता है। तो जुडिशियल सिस्टम के फंक्शंस क्या है, मैंने आपको बताया, रेगुलेशन और interpretation of act, dispute resolution, promotion of fairness. Dispute resolution मतलब लोगों में लड़ाई झगड़ा सॉल्व कराना, और प्रमोशन ऑफ फेयरनेस मतलब इक्वालिटी मेंटेन करना, प्रमोट करना, ठीक है। बेसिकली लोगों को जस्टिस मिले, न्याय मिले, इंसाफ मिले, इस बात का ध्यान रखना। जो आपका इंडियन जुडिशियल सिस्टम होता है ये हायरार्की में ऑपरेट करता है। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट, उसके बाद हाई कोर्ट, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट और मेट्रोपॉलिटन कोर्ट। ये आपको बता चुकी हूँ। हाई कोर्ट के जो डिसीजंस होते हैं वो उस स्टेट में बाइंडिंग होते हैं, but only are persuasive in other state. Suppose, मतलब क्या है इसका, सपोज दिल्ली का हाई कोर्ट है, तो दिल्ली का हाई कोर्ट का सारे जो फैसले होंगे वो दिल्ली में मानने होंगे। हरियाणा में उन डिसीजंस का रेफरेंस लिया जा सकता है, पर हरियाणा में उनको मानना जरूरी नहीं है, ठीक है। ऐसे ही लिखा है decisions of the Supreme Courts are binding on all the high courts, लेकिन सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर होता है, उसका फैसला हर हाई कोर्ट को मानना पड़ता है और रिस्पेक्टिवली सभी स्टेट्स को भी मानना पड़ता है। Article one forty one of Indian constitution under, मतलब ये सारी बातें कहाँ लिखी हैं? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 141 में। In fact a Supreme Court decision is the final word on the matter. किसी भी केस में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन अल्टीमेट होता है, उसके आगे कुछ है ही नहीं, कहाँ जाओगे आप? सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर है, राइट। तो आपको समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर 1। चलिए बच्चों अब हम देखते हैं question number 2, Indian contract act का है ये क्वेश्चन। बहुत इजी क्वेश्चन है, पीपी बुक का ही क्वेश्चन है। देखो आप, Mister Parth applied for a job. Mister Parth ने एक जॉब के लिए अप्लाई किया था as a principal of the school. School management decided to appoint him. Management ने डिसाइड कर लिया था कि अपॉइंट करना है पार्थ को। One member of the school management committee privately informed Mister Parth that he was appointed but official communication was not given by the school. अभी हुआ क्या, स्कूल की कमेटी में से एक इंसान पार्थ को जानता था पर्सनली, तो उसने पर्सनली जाके पार्थ को बता दिया कि देखो देखो आपका सिलेक्शन हो गया है। हाउएवर स्कूल ने कोई फॉर्मल लेटर नहीं भेजा। बाद में मैनेजमेंट ने सोचा कि अरे हमें अभी प्रिंसिपल इसको नहीं रखना, किसी और को रखना है। तो मिस्टर पार्थ को गुस्सा आ गया। मिस्टर पार्थ ने केस फाइल कर दिया स्कूल के अगेंस्ट। क्या बोला कि आपने मेरा अपॉइंटमेंट कैंसिल कैसे किया? तो स्कूल वालों ने बोला कि हमने आपको अपॉइंट ही कब किया है ना। तो मिस्टर पार्थ ने केस फाइल कर दिया कि भाई आपने मेरा अपॉइंटमेंट कैंसिल किया है और उससे डैमेजेस भी मांगे कि आपने मेरा अपॉइंटमेंट कैंसिल किया तो मुझे सैलरी का नुकसान हुआ तो मुझे पैसे दो। अब आप बताओ क्या मिस्टर पार्थ सक्सेसफुल हो जाएगा केस फाइल करके अपनी सैलरी मांगने में? बताओ। The answer will be no. Why? Because here communication of acceptance was not given. Parth ने स्कूल में अप्लाई किया, पार्थ ने ऑफर दिया, पर क्या स्कूल वालों ने एक्सेप्टेंस दिया? नहीं। एक्सेप्टेंस किसने दिया? किसी एक प्राइवेट मेंबर ने, स्कूल वालों ने नहीं। तो एक्सेप्टेंस पहली बात तो हुआ ही नहीं है। क्यों? क्योंकि acceptance must be given by the person who has authority. ठीक है, तो यहाँ पे हम एक्सेप्टेंस को वैलिड, मतलब यहाँ पे हम कम्युनिकेशन को एक्सेप्ट, वैलिड कम्युनिकेशन ही नहीं मानेंगे। ठीक है, तो एक्सेप्टेंस कम्युनिकेट ही नहीं हुआ, इसलिए एक्सेप्टेंस वैलिड नहीं है। और जब एक्सेप्टेंस ही वैलिड नहीं है तो कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं बनता पार्थ और स्कूल के बीच में। जब कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं बनता तो पार्थ स्यू भी नहीं कर सकता और डैमेजेस भी नहीं मांग सकता। ठीक है, आइए देखते हैं। As per the rules of acceptance, acceptance must be communicated.
रूल्स ऑफ एक्सेप्टेंस आप देखो तो लिखा है कि एक्सेप्टेंस कम्युनिकेट होना चाहिए to offeror by offeree himself और एनी अदर ऑथराइज्ड एजेंट। ऑफरी खुद करे या फिर किसी एजेंट को बोले। यहाँ पे ऑफरर कौन था? पार्थ। ऑफरी कौन था? स्कूल। तो या तो स्कूल ही इन्फॉर्म करे या स्कूल की किसी को बोले कि इन्फॉर्म कर दो तो इंफॉर्मेशन पार्थ तक पहुंचे। Communication of acceptance by third person can not be concluded as valid evidence, valid acceptance. कोई बाहर वाला आके अगर कम्युनिकेट कर रहा है तो वैलिड एक्सेप्टेंस नहीं होती है। फिर देखो फैक्ट ऑफ द केस लिखा है, in the instant case mister Parth ने अप्लाई किया था जॉब के लिए और एक member of the school committee ने प्राइवेटली बता दिया, सारी बातें हमने लिख दी। तो इस बेसिस पे हम कहेंगे प्रोविजन और फैक्ट हमें गिवन है, इसके बेसिस पे हम ये बोल सकते हैं कि जो कम्युनिकेशन ऑफ अपॉइंटमेंट है जो मिस्टर पार्थ को दी जानी चाहिए थी वो स्कूल द्वारा दी जानी चाहिए थी या स्कूल का एजेंट देता। थर्ड पार्टी के द्वारा कम्युनिकेशन जो दी जाती है वो वैलिड नहीं होती। तो यहाँ पे किसी थर्ड पर्सन ने प्राइवेटली कम्युनिकेशन दी है तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनता है पार्थ और स्कूल के बीच में, और पार्थ स्यूट फाइल भी नहीं कर सकता है, ठीक है, कह नहीं सकता कि मेरा अपॉइंटमेंट क्यों कैंसिल किया। क्लियर? अब आप देख रहे हो एक चीज, एक पैटर्न नोट किया आपने, तीन पैराग्राफ हैं। पहले पैराग्राफ में आपको प्रोविजन बताया है, रूल बताया है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में क्या लिखा है। दूसरे पैराग्राफ में फैक्ट ऑफ द केस बताए हैं कि कहानी में क्या लिखा है जो क्वेश्चन में गिवन है। तीसरे पार्ट में आपको फाइनली कंक्लूजन गिवन है। तो आप लोग चाहो तो ऐसा हेडिंग भी यहाँ पे दे सकते हो। In fact I will suggest कि आपको हेडिंग देना चाहिए, provision, fact and conclusion. Clear? Next देखते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री भी आपका इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही है। क्या लिखा है? सार्थक एम्प्लॉयड किया गया है, मतलब सार्थक को एम्प्लॉय किया गया है as a cashier for a monthly salary of fifty thousand by ABC bank. तो एबीसी बैंक ने सार्थक को जॉब पे रखा है अपने पास, सैलरी है फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ तीन साल के लिए। मोहित ने सार्थक की गारंटी दी है। Mohit gave surety for Sarthak good conduct. Mohit ने कहा था बैंक में टेंशन मत लो, Sarthak is a very good person, मैं उसकी गारंटी लेता हूँ। नाइन मंथ्स के बाद बैंक की फाइनेंशियल पोजीशन थोड़ा खराब हो जाती है तो वो सार्थक की सैलरी फिफ्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड कर देते हैं। दो महीने बाद पता चलता है कि सार्थक जब से अपॉइंट हुआ था तब से पैसों की हेराफेरी कर रहा था। अब आप बताओ कि इसमें मोहित की क्या लायबिलिटी है according to Indian contract act. Mohit is the surety, Sarthak is the debtor and ABC is the creditor.
मोहित ने गारंटी ली थी सार्थक की कि भैया सही काम करेगा, नहीं करेगा तो मैं हूं ना। पर क्या है, एक रूल होता है आपका कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में कि अगर क्रेडिटर और डेटर के बीच के टर्म्स एंड कंडीशन चेंज हो जाए विदाउट श्योरिटीज कंसेंट और विदाउट इन्फॉर्मिंग श्योरिटी, तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी वहीं एंड हो जाता है। तो जब नाइन मंथ्स बाद सैलरी कम हुई ना, तो इस बारे में तो मोहित को कुछ पता ही नहीं था, तो कॉन्ट्रैक्ट वहीं एंड हो गया। तो इसका मतलब जो सार्थक ने मिस अप्रोप्रिएशन करा था नौ महीने तक, उसके लिए तो मोहित लायबल होगा, लेकिन उसके बाद जो मिस अप्रोप्रिएशन किया है उसके लिए, मतलब और दो महीने बाद जब पता लगा है तो उसके लिए मोहित लायबल नहीं होगा। क्लियर है? आइए देखते हैं। According to section 133 of Indian Contract Act 1872, आपको सेक्शन याद होता है, बहुत अच्छी बात है बेटा, गलत नहीं लिख के आएंगे, ठीक है। Section 133 of Indian Contract Act कहता है where there is any variance, मतलब change in terms of contract between the principal debtor and creditor, debtor और क्रेडिटर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट में अगर चेंज होता है श्योरिटी से बिना पूछे, then it would discharge the surety, तो श्योरिटी का श्योरिटी फ्री हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी एंड, ठीक है, उस वेरिएंस से बाद की ट्रांजैक्शंस के लिए। In respect of all the transactions taking place subsequent, मतलब बाद में, तो उस वेरिएंस, उस चेंज के बाद जब कोई भी ट्रांजैक्शन होगी उसके लिए श्योरिटी लायबल नहीं होगा। ये हो गया आपका प्रोविजन। फिर है फैक्ट ऑफ the case. इस केस में क्रेडिटर ने वेरिएंस करा है, चेंज करा है, तो भैया श्योरिटी डिस्चार्ज हो जाएगा उस चेंज के बाद से। Hence Mohit is liable as a surety for the loss suffered by bank due to misappropriation during the first nine months, क्योंकि नौ महीने के बाद वेरिएंस आया है, उसके बाद के लिए वो लायबल नहीं होगा, but not for misappropriation committed after reduction in salary. Clear? I hope कोई दिक्कत नहीं है। मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर आपका देखो, ये भी हमारे पीपी बुक का क्वेश्चन है। Rahul was a disc jockey at five star hotel. As per the contract उसको परफॉर्म करना था एवरी वीकेंड, हफ्ते में दो बार, सैटरडे संडे, और उसको पेमेंट मिलेगी पच्चीस सौ रुपये per day, twenty five hundred rupees a day. However after a month, एक महीने बाद राहुल जानबूझ के एब्सेंट रखता है अपने आप को, आता ही नहीं है परफॉर्म करने। इस बात को ध्यान में रख के आप बताओ, क्या होटल के पास कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करने का राइट है? जी हाँ। अगर प्रॉमिसर जानबूझ के अपने आप को एब्सेंट रखता है, परफॉर्मेंस करने नहीं आता, तो जो अदर पर्सन है, प्रॉमिस ही है, वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है, बिल्कुल उसके पास राइट है।
लेकिन अगर होटल एक मेल डाल दे राहुल को कि भाई आप आ जाओ और हम आपका कॉन्ट्रैक्ट कंटिन्यू ही रखेंगे, अब क्या होटल कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता है बाद में? जी नहीं, अभी वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं कर सकता। एक बार अगर होटल ने परफॉर्मेंस एक्सेप्ट कर ली अपने कंडक्ट से, अपने बिहेवियर से, फिर वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं कर सकता। कौन से केसेस में बताओ होटल जो है वो डैमेजेस ले पाएगा, बताइए। तो बेटा होटल वालों को नुकसान तो हुआ है, चाहे पहला केस हो चाहे दूसरा केस हो, राहुल नहीं आया तो दोनों ही केसेस में होटल वाले को राइट मिलेगा कि वो डैमेजेस ले पाए। क्लियर? आइए देखते हैं। By analyzing section 39 of the Indian Contract Act 1872, it is understood that when a party to contract has refused to perform or disabled himself from performing his promise entirely, अगर पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट काम करने से मना कर दे या अपने आप को काम से एब्सेंट रखे, डिसेबल रखे, तो जो अग्रीव्ड पार्टी है, दुखियारी पार्टी है, प्रॉमिसी है, उसको दो राइट मिलते हैं। वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल भी कर सकती है या फिर वो ये कह सकती है कि हम कंटिन्यू रखेंगे अपने वर्ड से, अपने कंडक्ट से, कि भाई हम इंटरेस्टेड है कंटिन्यू रखने में। दोनों ही केसेस में उसको डैमेजेस का राइट रहेगा। ये हो गया प्रोविजन, राइट। तो आप फाइनली बता दो कि फर्स्ट केस में होटल के पास राइट है कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करने का। सेकंड में बता दो कि एक बार अगर होटल ने कंटिन्यू करने का फैसला कर लिया तो बाद में वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं कर सकता। थर्ड में बता दो कि दोनों ही केसेस में जो होटल है वो डैमेजेस क्लेम कर सकता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, question number five, examine the following, examine whether the following constitute a contract of bailment under the provisions of Indian Contract Act. तो आपके कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट का क्वेश्चन है ये, पूछा है कि क्या इसमें कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट है। फर्स्ट पार्ट है, Vikas parks his car at a parking lot, locks it and keeps the key with himself. Vikas क्या करता है, पार्किंग लॉट में अपनी कार खड़ी करता है, कार को पार्क करता है, लॉक कर देता है और चाबी अपने पास रख लेता है। बताओ क्या ये बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट है? जी नहीं, क्योंकि चाबी किसके पास है? विकास के पास। कंप्लीट पोजेशन नहीं दिया है to the parking lot owner, ठीक है। नेक्स्ट है आपका seizure of goods by custom authorities. जो कस्टम अथॉरिटीज गुड्स को टेक ओवर कर लेती हैं, गुड्स को अपने कब्जे में कर लेती हैं, क्या ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट है? जी हाँ। क्लियर? आइए देखते हैं। As per section 148 of the Indian Contract Act, bailment की आप डेफिनेशन दोगे। Bailment is the delivery of goods by one person to another for some purpose upon a contract that the goods shall, when the purpose is accomplished, be returned or otherwise disposed of according to directions of the person delivering them. Bailment क्या होता है? बेलमेंट एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जहां गुड्स को डिलीवर किया जाता है from one person to another with a condition कि जब काम हो जाएगा तो जो दूसरा पर्सन है वो गुड्स को वापस कर देगा, राइट। बेलमेंट के लिए बेलर को पोजेशन देना है और बेली को एक्सेप्ट करना है।
तो फर्स्ट पार्ट में वो पोजेशन तो दे ही नहीं रहा, चाबी तो अपने पास ही रख रहा है, तो it is not a contract of bailment. No, mere custody of goods is not possession. आप गुड्स वहां रख रहे हो, उन्हें दे नहीं रहे हो, ठीक है। In this case since the keys of the car are with Vikas, section 148 of the Indian Contract Act shall not be applicable. मतलब बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट ये नहीं है। सेकंड में बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट है क्योंकि गुड्स किसके पास जा रहे हैं, कस्टम अथॉरिटीज की पोजेशन में जा रहे हैं, ठीक है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट है। नेक्स्ट देखेंगे बेटा क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में आपका लिखा है कि Sanjay Kothari was a big businessman, जिसके दो बेटे थे और एक बेटी थी, बेटी की शादी हो चुकी थी। He decided to gift his house to daughter. उसने डिसाइड किया कि वो अपना हाउस डॉटर को गिफ्ट कर देंगे। For this purpose he called his lawyer at his house and made a written agreement, written document for such gift. The lawyer advised him to get the transfer document properly registered. Lawyer ने एडवाइस दी कि भाई डॉक्यूमेंट जो है इसको रजिस्टर भी कराना है। When both of them were going for registration of the document, they met an accident and both died. Both मतलब संजय कोठारी एंड लॉयर। जब ये दोनों जा रहे थे तो इनका एक्सीडेंट हो जाता है और दोनों की डेथ हो जाती है। क्या डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड है? जी नहीं, ठीक है। Later the document, later the doctor found the document and claimed the house. Explain whether she can get the house. Answer is no. बेटा अग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन वैलिड होता है। पार्टीज नियर रिलेशन में हो या नियर रिलेशन में थी, अग्रीमेंट राइटिंग में हो या राइटिंग में था, पर अग्रीमेंट रजिस्टर्ड होना चाहिए, यहाँ रजिस्टर नहीं हो पाया था, इसलिए ये वैलिड नहीं है, ठीक है। तो बेटी को कुछ नहीं मिल पाएगा उस डॉक्यूमेंट के ऊपर। देखो, since 25, section 25 of the Indian Contract Act provides that an agreement made without consideration is valid if it is expressed in writing, registered under the law and is made on account of natural love affection between the parties standing in the near relation. चार कंडीशन है आपके, चारों आपने मेंशन कर दी, आप चाहो तो इन्हें पॉइंट्स में भी मेंशन कर, कर सकते हो, ज्यादा अच्छा लगेगा। इन द इंस्टेंट केस, मतलब in the given case, the transfer of house made by Mister Kothari on account of natural love and affection between the parties standing in near relation to each other is written but not registered. Hence, this is not a valid agreement. This transfer is not enforceable and doctor cannot get the house under the Indian Contract Act. Easy question था, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए मूव करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 के आप देख रहे हो दो पार्ट है, दोनों ही आपका इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से रिलेट करते हैं। पढ़ के देखते हैं। मिस्टर आयुष है, एक एम्प्लॉयर है, उन्होंने अपने एम्प्लॉय को इंड्यूस किया, बहलाया। एम्प्लॉय का नाम है बॉबी, तो एम्प्लॉयर है आयुष, एम्प्लॉय है Bobby. To sell his one room flat to him at a less than market value to secure promotion. ओ हुआ क्या है, आयुष ने बॉबी को बोला कि बॉबी तुम मेरे यहाँ पे जॉब करते हो, अगर प्रमोशन चाहिए तो अपना वन रूम फ्लैट मेरे नाम पे कर दो सस्ते में।
क्या दिख रहा है ये? अनड्यू इन्फ्लुएंस है ना, अपनी पावर का, अपनी अथॉरिटी का, अपनी पोजीशन का अनफेयर एडवांटेज उठा रहे हैं Ayush. Bobby sold the flat to Mister Ayush. Bobby बेचारा क्या करता, उसने फ्लैट बेच दिया। लेटर ऑन बॉबी ने अपना माइंड चेंज किया और उसने बोला, उसने सोचा कि मैं आयुष को स्यू करता हूँ अपना फ्लैट वापस लेने के लिए। बताओ, examine the validity of this contract. अब बताओ आयुष और बॉबी का जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है इसकी क्या वैलिडिटी है? बट अनड्यू इन्फ्लुएंस प्रेजेंट है, फ्री कंसेंट नहीं है, तो कॉन्ट्रैक्ट is voidable. Bobby बिल्कुल सही कर रहा है, कर सकता है वो ऐसा, वो चाहे तो आयुष से अपना घर वापस ले सकता है। क्लियर? नेक्स्ट आ जाते हैं सेकंड पार्ट पे। मिस्टर सूरज ने प्रॉमिस किया था मिस्टर मनोज को कि वो, वो एक फैमिली पेंटिंग पिक्चर बना के देंगे, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लेंगे और बोला था कि पंद्रह मार्च तक मैं आपको सारा काम करके दे दूंगा। अनफॉर्चुनेटली मिस्टर सूरज की डेथ हो जाती है, जो काम करने वाला है promiser, he dies on first March 2023 और असाइनमेंट रह जाता है आधा अधूरा। Can Mister Manoj bind the legal representative of Mister Suraj for promise made by Mister Suraj? Question क्या कह रहा है कि सूरज ने मनोज से कहा था कि मैं तुम्हें एक पेंटिंग बना के दूंगा, पेंटिंग बना के दूंगा पंद्रह मार्च तक, एक मार्च को ही सूरज की डेथ हो जाती है। क्या मनोज सूरज के बेटे को बोल सकता है कि तुम पेंटिंग बना के दो? Answer is no. अगर पर्सनल स्किल का केस होता है, पर्सनल स्किल का प्रॉमिस होता है, इन that case promiser की डेथ होने पे अग्रीमेंट वॉइड हो जाता है। ठीक है, legal representative will not be liable. ठीक है, तो suppose Mister Suraj has promised to deliver some photographs to Mister Manoj against a payment of ten thousand, but he dies before that day. लेकिन अगर मान लो सूरज ने कुछ फोटोग्राफ देने का प्रॉमिस किया होता, अभी फोटोग्राफ में तो क्या पर्सनल स्किल है, ठीक है, तो उसके लिए लीगल रिप्रेजेंटेटिव को बोला जा सकता था। ठीक है, will his representative be bound to deliver the photograph? जी हाँ, फोटोग्राफ्स के लिए बोला जा सकता था क्योंकि फोटो तो पहले खींच ली है तभी डिलीवर करना है। ठीक है, क्या फोटो खींचने में तो चलो फिर भी कोई इतना वो नहीं है कि पर्सनल स्किल ही इन्वॉल्व है, राइट। चलिए, decide as per the provisions. आप बोलोगे कि भाई फर्स्ट केस में तो लीगल रिप्रेजेंटेटिव को बाइंड नहीं किया जाएगा, सेकंड केस में हम कर सकते हैं। आइए देखते हैं दोनों पार्ट। सेवन्थ का पार्ट ए था जो आपका बॉबी वाला और आयुष वाला एग्जाम्पल क्वेश्चन था आपका। अनड्यू इन्फ्लुएंस के बारे में बात हुई है। Contract is said to be undue influence where the relations between parties are such that one of the parties in a position to dominate the will of other, जहां एक पार्टी दूसरे पार्टी को डोमिनेट कर सकती है और इस पोजीशन का फायदा उठा के वो अनफेयर एडवांटेज ले सकती है। ऐसा ही हो रहा था हमारे कॉन्ट्रैक्ट में। When consent to an agreement is caused by undue influence, अगर कंसेंट अनड्यू इन्फ्लुएंस से ली है, in that case contract voidable होता है उस पार्टी के ऑप्शन पे जिसकी कंसेंट आपने अनड्यू इन्फ्लुएंस से ली है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट जो है बॉबी और आयुष का ये वॉइडेबल है at the option of Mister Bobby, क्योंकि बॉबी की कंसेंट अनड्यू इन्फ्लुएंस से ली थी।
uh, as it was induced by undue influence by Mr. Ayush and therefore Mr. Bobby can sue Mr. Ayush. हमने कहा था कि बिल्कुल कर सकते हैं। नेक्स्ट वाला देखो, आपको परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर है question. The parties to a contract must either पर, या पार्टीज को या तो खुद काम करना है और offer to perform their respective promise unless such performance is dispensed with और excused under the act. Promises bind the representative of the promisor in case of death of such promises before performance unless a contrary intention appears from the contract. क्या लिखा है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और लिखा है तो अलग बात है, वरना जनरली प्रोमिसेस के लिए लीगल रिप्रेजेंटेटिव भी लायबल होते हैं अगर प्रोमिसर की डेथ हो जाए तो। As per provision of section 40 of the Indian Contract Act, if it appears from the nature of the case that it was a intention of the party or any contract that any promise contained in it should be performed by promiser himself, तो such promise must be performed by the promiser. क्या लिखा है कि अगर आपको केस देख के लग रहा है या कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा मेंशन है कि प्रॉमिसर ही काम करेगा तो प्रॉमिसर ही काम करेगा, ठीक है। इन अदर केसेस प्रॉमिसर का लीगल रिप्रेजेंटेटिव या एजेंट भी काम कर सकता है। In terms of provision of section 40, in case where Suraj has to paint a family picture, Manoj cannot ask the legal representative of Suraj to complete the painting, since painting involves the use of personal skill. अब आप यहाँ ऊपर ना पर्सनल स्किल वाला पॉइंट भी लिख सकते थे, इतना घुमा घुमा के लिखा है, आप सीधा सीधा लिख सकते थे कि पर्सनल स्किल के केस में promiser's legal representative will not be liable, contract will become void on the date of death of the promiser, ठीक है। However, in terms of the provision of section 37, in case where Mr. Suraj has promised to deliver some photographs to Mr. Manoj, here the legal representative shall be bound to deliver the photographs. Clear है? उसने बोला था फोटोग्राफ डिलीवर करूंगा, तो फोटो खींच ली होगी तभी तो डिलीवर करेगा ना, सिर्फ डिलीवरी बाकी थी, फोटो खींचनी बाकी नहीं थी, समझ रहे हो? तो डिलीवरी बाकी थी, इसमें कौन सा पर्सनल स्किल, तो इसके लिए आप बोल सकते हो लीगल रिप्रेजेंटेटिव को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 8, direct question, very beautiful question. Explain the term quasi contract and their characteristics. Direct question, quasi contract बताना है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स बताने हैं। ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करेंगे क्योंकि क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट का मीनिंग एंड कैरेक्टरिस्टिक पूछा है, केसेस नहीं पूछा। तो quasi contract are just like contracts, ठीक है, ये लॉ से क्रिएट होते हैं, पार्टीज के ऑफर और एक्सेप्टेंस से नहीं होते। There is no contract between the parties, it is created by law. और ये इक्विटी, जस्टिस और गुड कंसाइंस पे बेस्ड होते हैं। ये सारी बातें आप लिख देंगे। फीचर्स आप बता देंगे कि जो क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट है उसमें पार्टीज अपने आप एंटर नहीं होती हैं, लॉ एंटर कराता है, लॉ ऑब्लिगेशन इंपोज करता है। और यही वाली बात आप फिर कैरेक्टरिस्टिक में भी लिख देंगे, it is based on good conscience, equity और ये जस्टिस, ये सारी बातें आप मेंशन कर देंगे, राइट। क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट का एक और फीचर है, क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट में एक पार्टी को एक पर्सन पे ही राइट मिलता है, पूरी दुनिया पे राइट नहीं मिलता। सपोज अगर मेरा पर्स गुम हो गया था, किसी पर्सन को मिलता है, फाइंडर को, तो मेरा उस पर्सन पे ही तो राइट है कि पूरी दुनिया पे राइट है, नहीं ना, इसलिए ये भी एक पॉइंट है। आइए देखते हैं। Quasi contract under special circumstances, obligation resembling those created by contract. कैसे ऑब्लिगेशन होते हैं? जैसा कॉन्ट्रैक्ट में होते हैं वैसे ही। इम्पोज्ड बाय लॉ, लेकिन इम्पोज कौन कर रहा है? लॉ कर रहा है। Although the parties have never entered into the contract, parties ने कभी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं किया, फिर भी ऑब्लिगेशंस है। Such obligations are known as quasi contract. Such contract resembles a contract so far as result और इफेक्ट is concerned. अगर रिजल्ट की बात करें, इफेक्ट की बात करें, तो ये कॉन्ट्रैक्ट जैसे ही होते हैं, पर फॉर्मेशन की बात करें तो बिल्कुल भी कॉन्ट्रैक्ट जैसे नहीं होते हैं। These contracts are based on the doctrine that a person shall not be allowed to enrich himself unjustly at the expense of other. ये कॉन्ट्रैक्ट इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड होते हैं कि एक पर्सन को दूसरे पर्सन के ऊपर अनफेयर बेनिफिट नहीं मिलना चाहिए। Salient features, important features of the contract क्या है? ये अग्रीमेंट से नहीं आता है, लॉ से आता है। इसमें ड्यूटी होती है, प्रॉमिस नहीं किया किसी ने एक दूसरे को। थर्ड है the right is always a right to money and generally though not always to a liquidated sum of money. इसमें क्या राइट मिलता है? इसमें राइट टू मनी मिलता है, ठीक है। और no and generally though not always to a liquidated sum of money means अगर आप exact amount of money calculate नहीं कर सकते हो तो you can go for estimated amount, ठीक है। फोर्थ लिखा है such a right is available against specific person and not against the whole world, मैंने आपको एग्जांपल दिया था। फिफ्थ है a suit for its breach may be filed in the same way as in case of a complete contract. क्या लिखा है कि भाई जैसे एक नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा जाता है तो एक पार्टी को राइट मिलता है कि आप केस कर सकते हो, ऐसे इसमें भी भले पार्टीज ने एक्चुअल में कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया है पर कॉन्ट्रैक्ट वाली ही सारी बातें हैं, तो अगर क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट को एक पार्टी ब्रीच करती है तो दूसरी पार्टी स्यू कर सकती है नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट की तरह, राइट। तो सारी बातें क्लियर हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। अब आ जाते हैं हम sale of goods act 1930, question number 9। Question number 9 read करेंगे बेटा एक बार। प्रकाश एक स्वीट शॉप पे जाता है और बोलता है कि मुझे एक केजी ऑफ बर्फी चाहिए, अगर बर्फी फ्रेश है तो। तो सेलर कहता है कि सर सारी स्वीट्स बिल्कुल फ्रेश हैं, अच्छी क्वालिटी की हैं। प्रकाश अग्री करता है बाय करने के लिए ऑन the condition कि पहले वो टेस्ट करेगा एक पीस, तो सेल ऑन सैंपल बेसिस है ना।
ताकि वो चेक कर पाए क्वालिटी को। The seller gives him one piece to taste. Prakash on finding the quality is good ask the seller to pack. Prakash ने देखा कि ठीक है, टेस्ट करके देखा उसे सही था, तो उसने बोला सेलर पैक कर दो। ऑन रीचिंग द हाउस, घर जाके देखा तो प्रकाश को पता चला दैट बर्फी इज स्टेल, बासी है ये तो पुरानी है, and not fresh, while the piece tasted was fresh. उसे पता लगता है कि वो जो मैंने पीस खाया था वो फ्रेश था, ये फ्रेश नहीं है। Now Prakash wants to avoid the contract. बताओ कर सकता है क्या? Yes absolutely. क्यों? Breach of condition as to sample. भाई breach of condition as to sample में क्या लिखा था कि आपका सैंपल मैच होना चाहिए लॉट से, राइट? यहाँ पे जो बल्क लेके गया है जो बायर प्रकाश, वो तो मैच ही नहीं हो रहा सैंपल से, hence he can avoid the contract. Will your answer be different if Prakash does not taste the sweets? अब बताओ अगर उसने टेस्ट ना किया होता पहले तो क्या आंसर आपका अलग होता? जी नहीं, तब भी हमारा आंसर सेम होता। क्यों? क्योंकि उसने डिस्क्रिप्शन तो दिया था ना कि अगर बर्फी फ्रेश है तो ही मैं खरीदूंगा। टेस्ट भले नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन तो दिया ना, तो डिस्क्रिप्शन से भी तो मैच होनी चाहिए। क्लियर? तो फर्स्ट पॉइंट में डिस्क्रिप्शन और सैंपल दोनों लिख सकते हो, यहाँ तो दोनों से ही मैच नहीं हो रही थी। और सेकंड वाले पॉइंट में आप लिख दो कि क्या हुआ उसने सैंपल टेस्ट नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन तो दिया था ना, तो डिस्क्रिप्शन से मैच होनी चाहिए, ये तो डिस्क्रिप्शन से भी मैच नहीं हो रही है। तो in that case also it is a breach of condition and Prakash can avoid the contract. Clear है? आइए, by virtue of provisions of section 17 of Sale of Goods Act 1930, in case a contract, in case of a contract for sale by sample, there is implied condition that bulk shall correspond with the sample in quality or buyer has shall have reasonable opportunity of comparing the bulk with the sample. And description का भी लिखा है, according to section 15, when there is a contract for sale of goods by description, there is implied condition that goods shall correspond with description. If goods do not correspond with description, या implied condition, buyer can avoid the contract. He can reject the goods, cancel the goods, right? So in the first case, in the instant case, sale of sweet is sale by sample and quality of bulk does not correspond with quality of sample. Hence, Prakash can return the sweets, can avoid the contract. In the second case, there is a sale as to description, even though there is no sale as to sample. Sale as to description तो है ना, description तो दिया था ना, fresh होनी चाहिए, ये तो fresh वाले description से भी match नहीं हो रही है, still he can avoid the contract. In the other case, the sale of sweet is the case of sale by description and the quality of goods does not correspond description. Hence the answer will be same. Prakash can return the sweets and avoid the contract. Avoid का मतलब होता है treat the contract as void या फिर cancel the contract. Clear है? तो easy question था sale of uh, आपका unit number 2 condition and warranties के ऊपर।
नेक्स्ट आप देखो, Akansh purchase a TV set from Arvind. Akansh ने एक टीवी सेट खरीदा है अरविंद से। अरविंद कौन है? गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स के मालिक। ओह okay. On the condition that first 3 days he check its quality and if satisfied he will pay for that, otherwise he will return the TV set. यहीं से हमें पता चल गया बेटा it is sale on approval basis. ठीक है। On the second day the television set was spoiled due to earthquake. कितने दिन का टाइम लिया था? 3 दिन का। सेकेंड डे पे ही टीवी सेट डिस्ट्रॉय हो गया। Now Arvind is asking for the price. Arvind कह रहा है कि मुझे टीवी के पैसे दो। अब आप बताओ whether Akansh is liable to pay the price and who will ultimately bear the loss. बेटा in case of sale on approval basis ownership तभी पास होती है या तो बायर ने बोल दिया हो, बता दिया हो, या इन किसी भी तरीके से सेलर को ये इन्फॉर्म कर दिया हो कि हाँ मैं गुड्स एक्सेप्ट कर रहा हूँ, या फिर जितना टाइम दिया गया था अप्रूवल के लिए वो टाइम निकल गया हो, या फिर गुड्स के साथ ऐसा कुछ किया है जिससे हमें देख के लग रहा है कि उसने एक्सेप्ट कर लिया। यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, तो ओनरशिप तो बायर के पास नहीं गई है, ओनरशिप अभी भी सेलर की है, और जिसकी ओनरशिप उसी का रिस्क। तो जिसकी ओनरशिप मतलब अरविंद, अरविंद की ओनरशिप थी तो रिस्क भी अरविंद का। अरविंद आकांश से प्राइस नहीं मांग सकता। ठीक है, जो नुकसान हुआ है अरविंद को ही बियर करना पड़ेगा। क्लियर है? देखते हैं। आपको पहले सेल ऑन अप्रूवल बेसिस के सारे पॉइंट्स लिखने हैं जैसा हमने डिस्कस किया, फिर बताना है कि भाई यहाँ पे तो ओनरशिप पास ही नहीं हुई क्योंकि इनमें से कोई भी पॉइंट कवर नहीं हो रहा। ठीक है, according to section 24 of the sale of goods act 1930, again I am repeating बेटा, सेक्शन नहीं याद हो रहा है तो छोड़ दो, गलत मत लिखना। लेकिन when the goods are delivered to the buyer और अप्रूवल और ऑन सेल और रिटर्न बेसिस, या और भी कोई ऐसे सही टर्म्स है। ऑन अप्रूवल मतलब अप्रूवल दोगे तो रख लेना वरना वापस कर देना, या फिर ऑन सेल और रिटर्न, या तो वापस रख लो, वापस कर देना, नहीं तो सेल मान ली जाएगी, अपने पास रखना। प्रॉपर्टी ओनरशिप कब पास होती है बायर को? When he signifies his approval. अगर अपनी एक्सेप्टेंस को सिग्निफाई कर दे, शो कर दे, कम्युनिकेट कर दे, या फिर वो ऐसा कुछ करे when he does any other act adopting the transaction, या कुछ ऐसा करे जिससे लगे कि हाँ ट्रांजेक्शन अडॉप्ट कर रहा है, या फिर टाइम निकल जाए वो अप्रूवल को सिग्निफाई ना करे और गुड्स को रख के बैठा है। ठीक है, तो इनमें से तो कुछ नहीं हुआ, ना तो उसने हाँ बोला, ना ही उसने गुड्स को सेल या प्लेज कुछ किया, और ना ही टाइम अभी निकला है, तो अभी ओनरशिप तो गई नहीं है बायर के पास। Further, as per section 8, when there is an agreement to sell specific goods and subsequently the goods without any fault on the part of seller or buyer perishes. Section 8 कहता है कि अगर अग्रीमेंट टू सेल किया है, ओनरशिप बाद में जाएगी, पर अगर गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो रिस्क किसका होगा? रिस्क किसका होगा बताओ? सेलर का। ठीक है, अग्रीमेंट कैंसिल हो जाएगा, तो सारा नुकसान सेलर बियर करेगा। According to above provision and fact, the property is not yet passed to Akansh, that is buyer, and no condition of section 24 is satisfied. Hence, risk has not passed to the buyer and the agreement is thereby avoided. यहाँ पे आप वो भी लिख सकते हो, risk prima facie passes with ownership, उसका प्रोविजन भी लिख सकते हो।
हालांकि मैं कहूँगी लिखना चाहिए। Akash is not liable to pay the price. So finally the loss will be borne by seller, that is Mister Arvind. I think इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। मेरे हिसाब से ये वाले पैराग्राफ की जगह आप वो वाला लिख सकते हो, risk prima facie passes with ownership. Clear? चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर 11, ये भी सेल ऑफ गुड्स एक्ट का है, ये हमारी परफेक्ट प्रैक्टिस बुक का ही है। Mister Arun contracted to sell his Swift car to Mister Nikhil. Arun ने कॉन्ट्रैक्ट किया है निखिल के साथ कि वो उसे स्विफ्ट कार बेचेगा, लेकिन दोनों ने प्राइस ही डिस्कस नहीं किया। Both missed to discuss the price. Later on, Mr. Arun refused to sell his Swift car to Mr. Nikhil on the ground that agreement was void because they were uncertain about the price. Arun ने निखिल के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है कि वो स्विफ्ट कार बेचेगा, बाद में अरुण मना कर रहा है कि मैं तुम्हें कार नहीं बेच रहा because ये अग्रीमेंट हमारे बीच में जो है वॉइड है क्योंकि इसमें प्राइस ही नहीं है। Does Nikhil have any right against the Mister Arun under Sale of Goods Act? Yes. Even though price discuss नहीं हुआ है तो रीजनेबल प्राइस जाएगा, ठीक है, पर इस बेसिस पे कि प्राइस डिस्कस नहीं हुआ है कॉन्ट्रैक्ट can not be avoided. आइए देखते हैं। As per the provisions of the Sale of Goods Act 1930, price is the consideration for the sale of goods. Price का मीनिंग बता दोगे आप और ये बता दोगे this is very important requirement to make a contract of sale. According to section 9 of Sale of Goods Act, price in a contract of sale may be fixed by the contract. You can fix it in the contract or may be left to be fixed in a manner thereby agreed, या फिर या आप अग्री कर सकते हो कि किस तरीके से हम डिसाइड करेंगे, और may be determined by course of dealing between the parties. या हम ऐसा कह सकते हैं कि हम काम स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे प्राइस डिसाइड कर लेंगे। Even though both the parties, ये वाले लाइन देखो जो मैंने बोली थी आपको, even though both the parties missed discussing the price of the car, it will still be a valid contract rather than being uncertain and void. The buyer shall pay a reasonable price. ठीक है, तो अब आप बताओ निखिल के पास क्या राइट है, बायर के पास क्या राइट है? Buyer can demand for car, he will have to pay reasonable price. ठीक है, in the given case Mister Arun and Mister Nikhil have entered into a contract for the sale of car, but they did not fix the price. ये इन्होंने फैक्ट बता दिए। मिस्टर ए रिफ्यूज करना चाह रहा है कार को सेल करने के लिए, सारी बातें। Mister Nikhil, final answer is Mister Nikhil can legally demand the car from Mister Arun and Mister Arun can recover reasonable price of car from Nikhil. Clear? Just because price discuss नहीं हुआ है इसका मतलब ये नहीं है कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। चलिए देखते हैं बच्चों question number 12। Mister Shankar sold 1000 kgs wheat to Mister Ganesh on credit for 3 months. Shankar ने गणेश को 1000 किलो वीट सेल किया है 3 महीने के उधार पे। वीट डिलीवर होगा 10 दिन के बाद। कॉन्ट्रैक्ट आज हुआ है, 10 दिन के बाद वीट डिलीवर होगा, पेमेंट होगी 3 महीने बाद। After 5 days of contract, a friend of Mister Shankar secretly informed him that Ganesh may default in payment.
कॉन्ट्रैक्ट हुए अभी पांच दिन हुए थे कि शंकर के फ्रेंड ने बोला कि भाई गणेश जो है ना वो डिफॉल्ट करेगा, देखना मैं जानता हूं उसको। On the information of friend Mister Shankar applied the right of lien and withheld the delivery. अभी शंकर को पता लग गया था कि गणेश पेमेंट नहीं करने वाला है, तो उसने क्या किया, राइट टू लीन एक्सरसाइज कर लिया। अब आप बताओ, according to provision of sale of goods act 1930, whether Mister Shankar was right in his decision, क्या वो राइट ऑफ लीन एक्सरसाइज कर सकता था? बेसिकली ये आपसे जानना चाहते हैं। दूसरा, क्या आपका आंसर क्या होता अगर गणेश इंसॉल्वेंट हो जाता तो? तो फर्स्ट केस में बेटा देखो, राइट ऑफ लीन कब लग सकता है, या तो विदाउट उधार सामान सेल हुआ हो, यहाँ तो उधार पे हुआ है, या फिर उधार का टाइम पीरियड निकल जाए, यहाँ वो भी नहीं हुआ है ना। अभी तो कॉन्ट्रैक्ट हुए पांच ही दिन हुए थे, तीन महीने का टाइम पीरियड था, ठीक है। तो ना तो हमने बिना उधार के सामान बेचा है, ना ही अभी उधार का टाइम पीरियड निकला है, और ना ही केस नंबर वन के हिसाब से अभी बायर इंसॉल्वेंट हुआ है। तो क्या शंकर के पास लीन का राइट आया है? नहीं। तो शंकर जो लीन एक्सरसाइज कर रहा है वो गलत कर रहा है। अगर गणेश इंसॉल्वेंट हो जाता फिर हाँ, फिर वो लीन एक्सरसाइज कर सकता था, क्योंकि फिर थर्ड कंडीशन पूरी हो जाती। क्लियर है? आइए देखते हैं। According to section 45 subsection 1 of the Sale of Goods Act 1930, the seller of goods is deemed to be an unpaid seller. अभी अनपेड सेलर किसको कहते हैं पहले उसके बारे में बता दो। The whole of price has not been paid. अगर पूरा प्राइस अनपेड सेलर तक अभी नहीं सेलर तक नहीं पहुंचा है तो वो अनपेड सेलर होता है। या फिर हमने सेलर को बिल ऑफ एक्सचेंज या नेगोशिएबल दिया था पर वो डिसऑनर हो गया तो भी सेलर अनपेड होता है, ठीक है। Unless this payment was an absolute and not a conditional payment, ठीक है। ये ये पॉइंट कब एप्लीकेबल होगा? जब पेमेंट एब्सोल्यूट है, कंडीशनल नहीं है। अब यही सेक्शन सेक्शन 47 आपको बताता है about sellers right of lien. Lien मतलब कब्जा करने का right. An unpaid seller can exercise the lien और retain the possession of the goods and refusal to deliver them to the buyer until the price due respect of them is paid और टेंडर्ड। क्या लिखा है कि भाई अनपेड सेलर के पास राइट होता है कि वो लीन एक्सरसाइज कर सकता है, गुड्स पे कब्जा कर सकता है, गुड्स को अपने कंट्रोल में रख सकता है जब तक उसे उसका पेमेंट ना मिल जाए। पर ये फॉलोइंग केसेस में ही होगा सिर्फ। कब? या तो गुड्स विदाउट क्रेडिट बिके हैं, जैसे कैश सेल पे बिके हैं, तो ये भी हमारा केस नहीं है। दूसरा, गुड्स बिके तो क्रेडिट पे हैं पर क्रेडिट पीरियड एक्सपायर हो गया है, हमारे केस में तो थ्री मंथ का क्रेडिट पीरियड था, वो तो एक्सपायर नहीं हुआ है। या फिर अगर बायर इंसॉल्वेंट हो जाए, फर्स्ट केस में तो वो भी नहीं हुआ है। तो वही लिखा है, फिर नीचे फैक्ट ऑफ the case लिखे हैं कि गणेश ने परचेज किया है थाउजेंड के जी और ये सारी बातें लिखी हैं जो क्वेश्चन में थी। फिर आपको बोला है ऑन the basis of ऊपर लिखा provision and facts, it can be said that even Mister Ganesh was an unpaid seller. भाई सेलर तो अनपेड था, मानते हैं, ठीक है। Until the term of credit has expired, Mr. Shankar had to perform his promise of supplying 1000 kgs of wheat. क्या लिखा है कि मिस्टर शंकर लीन एक्सरसाइज नहीं कर सकता।
right, can not exercise lien. उसे सप्लाई करना पड़ेगा, भले ही अभी पेमेंट नहीं हुई है तब भी, क्योंकि अभी लीन का राइट नहीं आया है। लीन का राइट कब आता है? जब आपके क्रेडिट पीरियड एक्सपायर हो जाए तब। दूसरा, अगर मिस्टर गणेश इंसॉल्वेंट हो जाता बेटा तो थर्ड कंडीशन एप्लीकेबल हो जाती, थर्ड केस में हम फॉलो हो जाते, तब बाय डिफॉल्ट जो सेलर है वो लीन एक्सरसाइज कर सकता था। In this, in case Mr. Ganesh became insolvent before delivery of wheat, Mr. Shankar had the right to apply the lien and could withhold, मतलब रोक सकता है डिलीवरी को। समझ गए? तो फर्स्ट केस में कोई भी कंडीशन पूरी नहीं हुई है तो जो मिस्टर शंकर है वो लीन एक्सरसाइज नहीं कर सकता है। सेकंड केस में ये थर्ड कंडीशन पूरी हो गई है, इसीलिए जो मिस्टर शंकर है वो लीन एक्सरसाइज कर सकता है। क्लियर? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो आपका इंडियन पार्टनरशिप एक्ट का। ध्यान से सुनेंगे। मोनी एंड टोनी दो पार्टनर्स हैं फर्म में। फर्म का नाम है Moto and company. Mo means Moni and To means Tony. They admitted Soni as a partner in the firm and he is actively engaged in day-to-day activities of the firm. ठीक है, he is an active partner. There is a tradition in the firm that all active partners will get monthly remuneration of 20,000, but no express agreement was there. अभी क्या है, फर्म का ना ट्रेडिशन है, रिवाज है कि हर एक्टिव पार्टनर को बीस हजार का रेम्यूनरेशन मिलता ही है पर मंथ। पर हाँ, admission of Soni, after admission of Soni in the firm, Moni and Tony continued getting salary from the firm, but no salary was given to Soni. अभी क्या हुआ, सोनी के एडमिशन के बाद मोनी और टोनी को तो रेम्यूनरेशन मिल रहा था, पर सोनी को नहीं मिल रहा था। सोनी ने कहा मुझे भी मेरा रेम्यूनरेशन चाहिए, पर एग्जिस्टिंग पार्टनर्स ने डिनाई कर दिया by saying that there was no express agreement. Existing partner कहने लगे अरे एग्रीमेंट तो है ही नहीं इसके बारे में, तो तुम्हें नहीं मिलेगा। Whether under the Indian Partnership Act Soni can claim remuneration, बताइए आप। यस, अगर अग्रीमेंट में नहीं लिखा लेकिन पार्टनर का मतलब फर्म का ट्रेडिशन है तो भाई जो सब बात पार्टनर्स को मिलता है वो न्यू पार्टनर को भी मिलेगा। ठीक है, अगर फर्म का ट्रेडिशन है कि सैलरी मिलती है तो नए पार्टनर का भी पूरा राइट उसमें बनता है। क्लियर? तो इसमें आपको क्या बताना है, पहली बात तो ये बतानी है कि नॉर्मल केसेस में अगर अग्रीमेंट में नहीं लिखा तो आपको कोई रेम्यूनरेशन नहीं मिलेगा। फिर आप बोलोगे पर हाँ अगर फर्म का ट्रेडिशन है कि रेम्यूनरेशन मिलना चाहिए तो partner can claim remuneration, right. आइए, By virtue of provisions of section 13 subsection A of Indian Partnership Act, a partner is not entitled to receive remuneration. वैसे तो पार्टनर को कोई राइट नहीं है, एंटाइटल्ड मतलब राइट नहीं है रेम्यूनरेशन लेने का, क्योंकि वो बिजनेस चला रहा है इसीलिए। But this rule can always be varied by an express agreement. पर आप अग्रीमेंट में लिख के इसको चेंज कर सकते हो, या फिर कोर्स ऑफ डीलिंग से पता लग सकता है कि भाई हाँ ऐसा होता है।
In which event the partner will be entitled to remuneration, जिससे क्या होगा, पार्टनर को रेम्यूनरेशन मिल जाएगा। Thus, a partner can claim remuneration even in the absence of contract when such remuneration is payable under the continued usage of the firm. वो ये कह रहे हैं कि अगर अग्रीमेंट में नहीं लिखा ना तब भी पार्टनर को रेम्यूनरेशन मिलेगा। अगर पार्टनर पार्टनरशिप में कॉन्टिन्यूअस यूसेज में, मतलब ये ट्रेडिशन है फर्म का, यूसेज मतलब ट्रेडिशन, कि वो रेम्यूनरेशन देती है। In other words, where it is customary, custom है, रिवाज है, to pay remuneration to a partner for conducting the business of the firm, he can claim it even in the absence of contract for the payment of same. अगर रिवाज है कि पार्टनर जो काम कर रहा है उसके बदले में रेम्यूनरेशन मिलेगा तो, तो पार्टनर क्लेम कर सकता है भले ही कॉन्ट्रैक्ट में नहीं लिखा। In the given problem, in the given situation, existing partners जो थे Moni Tony, they were getting a regular monthly remuneration, उन्हें तो मिल रहा था remuneration from the firm customarily, उनका भी एग्रीमेंट नहीं था, उन्हें भी कस्टम की वजह से मिल रहा था क्योंकि वो वर्किंग पार्टनर्स थे। As Soni was also admitted as working partner, क्योंकि सोनी भी एक्टिव पार्टनर वर्किंग पार्टनर की तरह आया था, he is also entitled to get remuneration like any other partners. Clear? तो जनरल रूल इज कि आपको कोई रेम्यूनरेशन नहीं मिलेगा। स्पेसिफिक रूल आ जाता है कि पार्टनरशिप में अग्रीमेंट में लिखा है तो मिलेगा, लेकिन हाँ अगर पार्टनरशिप अग्रीमेंट में नहीं लिखा लेकिन फर्म का प्रचलन है, चलन है, ट्रेडिशन है कि वो रेम्यूनरेशन देती है तो पार्टनर्स क्लेम कर सकते हैं, राइट। तो लिख लेंगे आप इसको। मूव करते हैं बेटा हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 14। नेक्स्ट देखते हैं हम बच्चों क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है mister Ram and Rahim are working as teachers. Ram और रहीम दो लोग थे जो टीचर की तरह काम कर रहे थे in Ishwar Chand Vidyasagar higher senior secondary school, और वो बहुत अच्छे दोस्त भी थे। They jointly purchased a flat, उन्होंने मिलकर एक फ्लैट खरीदा जो उन्होंने रेंट पे दे दिया मिस्टर जॉन को। It was decided between landlords, कौन थे लैंडलॉर्ड्स? राम एंड रहीम। तो राम एंड रहीम ने मिलकर क्या डिसाइड किया कि जो टेनेंट है, मतलब जो किराएदार है यानी कि जॉन, तो और मतलब जो मकान मालिक और किराएदार दोनों ने मिलकर डिसाइड किया कि रेंट होगा दस हजार रुपया पर मंथ इंक्लूडिंग सर आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल। दस हजार में बिजली का बिल इंक्लूडेड होगा, यानी कि बिजली का बिल जॉन तो पूरे दस हजार देगा, इसमें से बिजली का बिल किसको देना पड़ेगा आगे? राम और रहीम को। The landlords by mistake did not pay the electricity bill for the month of March. जो लैंडलॉर्ड्स हैं वो मार्च के महीने का बिजली का बिल भरना भूल गए। Due to this electricity department cut the connection. इसकी वजह से बिजली डिपार्टमेंट ने कनेक्शन कट कर दिया। Mister John has to pay the electricity bill of twenty eight hundred and two hundred as a penalty. तो मिस्टर जॉन को टोटल तीन हजार रुपये पे करने पड़ गए to resume the electricity connection.
Mister John claimed rupees three thousand from Ram, but Mister Ram replied that he is liable only for पंद्रह सौ। जॉन ने कहा कि मुझे तीन हजार रुपये दो राम, पर राम ने कहा मैं तो सिर्फ पंद्रह सौ के लिए लायबल हूँ, बाकी पंद्रह सौ आप रहीम से मांगो। Mister John said that the Ram and Rahim are partners, therefore he can claim full amount from any of the partner. तो जॉन का कहना है कि राम और रहीम आप तो पार्टनर्स हो ना, तो मैं तो किसी एक से भी पैसा मांग सकता हूँ। अब आपको एक्सप्लेन करना है क्या प्रोविजन ऑफ इंडियन पार्टनरशिप के एक्ट के हिसाब से क्या राम लायबल होगा पूरा अमाउंट पे करने के लिए। बेसिकली यहाँ पे आपको ये प्रूव करना है क्या राम और रहीम के बीच में पार्टनरशिप है। तो answer is no, they are just co owners, they are not partners. Clear है? पहली बात तो कोई बिजनेस नहीं कर रहे हैं, दूसरी बात राम और रहीम सिर्फ प्रॉपर्टी के ओनर्स हैं मिलके, ठीक है ना। राम रहीम के एक्शन के लिए लायबल है, ना रहीम राम के एक्शन के लिए लायबल है। हेंस तो राम सिर्फ अपने पंद्रह सौ के लिए लायबल होगा, रहीम वाले पंद्रह सौ के लिए लायबल नहीं होगा। क्लियर है? आइए देखते हैं। According to section 4 of the Indian Partnership Act 1932, partnership is a relation between persons. Partnership एक रिश्ता होता है लोगों के बीच। जिन जिन लोगों ने डिसाइड किया है कि वो प्रॉफिट शेयर करेंगे उस बिजनेस का जो वो कैरी करेंगे, कैरी कोई एक भी कर सकता है या any of them acting for all, मतलब एक पार्टनर भी सबके बिहाफ पे काम कर सकता है। For therefore for determining the existence of partnership it must be proved. क्या क्या प्रूव करना चाहिए? अग्रीमेंट होना चाहिए, अग्रीमेंट बिजनेस के लिए होना चाहिए, नहीं था। अग्रीमेंट प्रॉफिट शेयर करने के लिए होना चाहिए, बिजनेस का नहीं। बिजनेस का प्रॉफिट तो वो शेयर नहीं कर रहे थे, वो तो सिर्फ रेंट शेयर कर रहे थे। अब business business was carried out by all और any of them acting for all, ऐसा भी नहीं था। बेसिकली क्या रहा, म्यूचुअल एजेंसी होनी चाहिए, वो भी नहीं थी। तो इन तो इन दिस केस ये सभी रीजंस की वजह से हम ये कहेंगे कि इनके बीच में पार्टनरशिप नहीं है। On the basis of above provision and fact provided in the question, Mr. Ram and Rahim cannot be set under partnership as they are teachers in a school and just purchase a flat jointly. They are just the co-owners. By merely giving the flat on rent, they are not doing business. Another important point. ठीक है, they are just earning the income from the property under their co-ownership, hence there is no partnership between them. तो फाइनली डिसीजन क्या होगा कि Ram is liable for his share of 1500 and Mister John has to claim remaining 1500 from Mister Rahim. Therefore, Mr. Ram is liable to pay his share only rupees 1500. Mr. John has to claim the rest of 1500 from Rahim. I hope बिल्कुल क्लियर है, इजी क्वेश्चन था। मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 15। X and Y partners हैं, और फर्म डिसॉल्व हो जाती है ऑन 12 जून। डिसॉल्व मतलब फर्म बंद हो जाती है, पर पब्लिक नोटिस नहीं दिया जाता। बेटा फर्म डिसॉल्व होने के बाद पब्लिक में नोटिस देना पड़ता है। उसके बाद एक्स ने परचेज करा कुछ गुड्स फर्म के नाम पे फ्रॉम जेड, और जेड को इस बात की कोई खबर नहीं थी कि फर्म बंद हो चुकी है। जेड वाज इग्नोरेंट, मतलब not aware of the fact of the dissolution of the firm. X became insolvent, X insolvent हो जाता है और जेड कहता है वाई तुम मुझे अब पैसा दो। अभी आप बताओ कि भाई एक्स और वाई तो अलग अलग हो चुके थे, क्या वाई लायबल होगा? State with reason whether Y would be liable under the provisions of Indian Partnership Act. Answer is yes. Firm का डिसोल्यूशन होने के बाद जब तक नोटिस नहीं दिया जाता है, जब तक पार्टनर्स लायबल रहते हैं। तो एक्स ने अभी नोटिस नहीं दिया गया था, एक्स ने कुछ सामान परचेज करा, उसके बाद वो इंसॉल्वेंट हो गया, तो वाई will be liable, क्योंकि जेड को पता ही नहीं था कि इंसॉल्व ये सब डिसोल्यूशन हो चुका है। क्लियर है? चलिए, बाय वर्च्यू मतलब by reason of the provision of section 45 of the Indian Partnership Act 1932, notwithstanding मतलब डजंट मैटर कि डिसोल्यूशन हो चुका है फर्म का, the partners continue to be liable as such to third parties for any act done by them, any of them which would have been an act of the firm. क्या लिखा है कि भले डिसोल्यूशन हो गया है पर पार्टनर्स फिर भी लायबल रहते हैं थर्ड पार्टी को, किसी भी पार्टनर के एक्ट के लिए इस तरीके से लायबल रहते हैं जैसे उन्होंने फर्म के लिए एक्ट किया है। If done before dissolution until public notice is given of dissolution, जब तक डिसोल्यूशन का पब्लिक नोटिस नहीं दिया जाता, डिसोल्यूशन से पहले काम किया है इस तरीके से लायबल होते हैं। Clear? In the instant case, X and Y were partners in a firm which were dissolved but no public notice was given. After dissolution, सारा बेसिकली आपको फैक्ट ऑफ द केस बताया, जो क्वेश्चन में लिखा है वही है। फाइनली आपको यहाँ पे कंक्लूजन बताया है कि following the provisions of section 45, X and Y are continuing liable against the third party even after dissolution of firm until public notice is given. X और Y liable रहेंगे थर्ड पार्टीज को, भले डिसोल्यूशन हो गया है क्योंकि अभी तक पब्लिक नोटिस नहीं किया है। As in the given problem, X became insolvent, therefore Y will be liable. अब X insolvent हो गया तो अगला Y liable होगा। क्लियर? तो Z अपना पैसा Y से वसूल कर सकता है। अगेन आप देखो यहाँ पे ICAI ने कैसे आंसर फ्रेम किया है, प्रोविजन, फैक्ट, कंक्लूजन। तो बेटा फॉर्मेट मेंटेन करना बहुत जरूरी है, हेडिंग लिख दोगे तो बहुत ही बढ़िया है। ठीक है, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। क्वेश्चन नंबर 16 आपका कह रहा है कि एबीसी तीन पार्टनर्स हैं पार्टनरशिप फर्म के जो बिजनेस कैरी कर रहे हैं for construction of apartment. B जो एक पार्टनर है जो खुद भी होलसेल डीलर है आयरन बार्स का, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि भाई आप आयरन बार ढूंढना अच्छा सा और अच्छे से क्वालिटी उसकी चेक करके उसके बाद परचेज करना। ठीक है, as a wholesaler B is well aware of the market condition. अभी बी तो खुद भी आयरन बार में डील करता है तो उसको मार्केट का पता था। Current market price of iron bar is 350 rupees per KG. B ने ऑलरेडी 1000 किलो खरीद के रखा हुआ था। B already had 1000 kgs of iron bar in stock which is purchased before price hike. उसने पुराने रेट पे खरीद के रखा हुआ था 200 रुपये वाले हिसाब से। तो जो बी के पास सामान था वो 200 रुपये पर केजी वाला था। He supplied iron bars to the firm without the firm realizing the purchased cost. मतलब उसने ये क्या किया, ये 200 रुपये किलो वाला जो आयरन बार था ये फर्म को सप्लाई कर दिया, और कितने पे सप्लाई किया, 350 पे। फर्म को ओरिजिनल कॉस्ट नहीं बताई, 350 मार्केट रेट पे सप्लाई किया। Is B liable to pay the firm the extra money he made or he doesn't have to inform the firm as it is its own business and he has not taken any amount more than the current price? Assume there is no contract between the parties. क्या कह रहे हैं, क्या बी को जो ये 150 रुपीज पर केजी का डिफरेंस है ये फर्म को लौटाना चाहिए या चुप रहना चाहिए, क्योंकि एक्चुअली में तो मार्केट प्राइस से ज्यादा उसने चार्ज किया ही नहीं। आप बताओ बेटा, बताना चाहिए। कोई भी अगर प्रॉफिट कमाता है पार्टनर फर्म के साथ ट्रांजैक्शन करके तो वो फर्म का बनता है, वो फर्म में अकाउंट फॉर होता है। कभी भी पार्टनर अपने अकाउंट पे फर्म के साथ डील नहीं कर सकता विदाउट इन्फॉर्मिंग द फर्म। ठीक है, आइए। According to Section 16 of the Indian Partnership Act, if the partner derives any profit for himself from any transaction of the firm, अगर कोई पार्टनर प्रॉफिट कमाता है, डिराइव मतलब कमाता है किसी भी फर्म के साथ ट्रांजैक्शन से, और from the use of property या फर्म की प्रॉपर्टी यूज करके या फर्म का बिजनेस कनेक्शन यूज करके, फर्म का नाम यूज करके, तो उसे वो सारा प्रॉफिट फर्म को देना होता है। If a partner carries on any business of same nature as that of competing with that of firm, तो उसका भी पैसा सारा बिजनेस में ही देना पड़ता है। तो दोनों प्रोविजन के हिसाब से देखा जाए तो जो बी है उसको प्रॉफिट फर्म में देना चाहिए। In the given scenario B has sold iron bar to the firm at the current price, लेकिन उसके पास स्टॉक तो 200 रुपए किलो का था। Though he had stock with him which he bought for rupees INR per kg, uh, INR 200 per kg. Hence he made extra profit of INR 150 per kg. This arises purely out of transaction with the firm. ये तो कहाँ से आया है, फर्म के ट्रांजैक्शन से। Hence B is accountable. It is the duty of the B to the firm for the extra profit earned thereby. मतलब फर्म B को फर्म को पैसा देना होगा 150 रुपया पर केजी जो उसने कमाया है। क्लियर? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। Direct question, state the modes by which a partner may transfer his interest. तो ट्रांसफर, इंटरेस्ट ट्रांसफर का जो प्रोविजन था ना उसका क्वेश्चन है। In favour of another person under the Indian Partnership Act, what are the right of such transfer? Direct question है। क्या कोई पार्टनर अपना इंटरेस्ट ट्रांसफर कर सकता है? यस। पार्टनर सेल कर सकता है अपना इंटरेस्ट, प्लेज कर सकता है, किसी भी तरीके से किसी और को ट्रांसफर कर सकता है। दूसरा पर्सन क्या कहलाता है? ट्रांसफरी।
क्या ट्रांसफरी के राइट्स होते हैं बताओ? ट्रांसफरी बुक्स ऑफ अकाउंट देख सकता है? नहीं। ट्रांसफरी सिर्फ और सिर्फ पार्टनर का प्रॉफिट का हिस्सा लेगा और कुछ नहीं। पर हाँ, अगर ट्रांसफरी, अगर जो मेन पार्टनर है वो रिटायर हो जाए तो क्या जो ट्रांसफरी है, सपोज एक्स वाई जेड तीन पार्टनर है, वाई ने अपना जो हिस्सा है वो ए को सेल कर दिया, now Y is the transferor, A is the transferee, क्या वाई ऐसा कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। अभी ए के पास क्या राइट होगा? क्या ए बुक्स देख पाएगा? नहीं। क्या ए को चुपचाप वाई वाला प्रॉफिट लेना पड़ेगा? हाँ। अगर मान लो वाई रिटायर हो जाए तो ए के पास क्या राइट आएगा? क्या ए को अब अकाउंट मिलेगा अपना हिस्सा चेक करने के लिए? हाँ। जो जो वाई का हिस्सा बनता है वो सब ए को दे दिया जाएगा और अब ए स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स मांग सकता है अपना हिस्सा चेक करने के लिए। ये सारी बातें आपको लिखनी है। आओ देखते हैं। Section 29 of the Indian Partnership Act 1932 provides that a share in the partnership is transferable just like any other property. आप अपना हिस्सा ट्रांसफर कर सकते हो, but as partnership is based on mutual confidence. भाई पार्टनरशिप में तो सभी पार्टनर्स का आपस में विश्वास होता है ना, तो जो असाइनी है, जो ट्रांसफरी है, जिसने पार्टनर का इंटरेस्ट खरीदा है बाय सेल, मॉर्गेज और अदरवाइज, उसके सेम राइट पार्टनर जैसे नहीं हो सकते। क्या क्या राइट होते हैं देखो, जब तक पार्टनरशिप चलेगी वो पार्टनर क्या नहीं कर सकता, बिजनेस में इंटरफेयर नहीं कर सकता, अकाउंट्स नहीं मांग सकता, इंस्पेक्ट नहीं कर सकता। वो सिर्फ और सिर्फ चुपचाप शेयर ऑफ प्रॉफिट रखेगा और उसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा। वो अकाउंट्स को चैलेंज भी नहीं कर सकता कि तुम मुझे गलत प्रॉफिट दिया, ऐसा भी नहीं बोल सकता। हाँ, जब फर्म का डिसोल्यूशन होगा या पार्टनर का रिटायरमेंट होगा तब ट्रांसफरी को क्या क्या मिलेगा देखो, तब ट्रांसफरी को share of assets of the firm मिलेगा जो उस पार्टनर का था जिससे उसने शेयर खरीदा है, मतलब वाई का। और for the purpose of ascertaining the share, अपना शेयर पता लगाने के लिए वो अकाउंट भी मांग सकता है। दूसरी चीज, एक चीज और है कि भाई बिना किसी के, बिना सारे पार्टनर्स के कंसेंट से ना तो कोई पार्टनर फर्म में आ सकता है और ना ही कोई पार्टनर अपना शेयर किसी और को ट्रांसफर कर सकता है। ठीक है, unless the other partners agree to accept. अभी देखो क्या लिखा है कि जो ट्रांसफर नहीं होगा ना वो पार्टनर नहीं बन जाएगा। ठीक है, पर हाँ अगर मान लो एक्स वाई जेड तीन लोग थे, वाई ने अपना शेयर ट्रांसफर करा टू ए, अभी एक्स और जेड चाहे कि ए, ए हमारा पार्टनर बन जाए तो बना सकते हैं, पर बाय डिफॉल्ट ए पार्टनर नहीं बन जाएगा। At the same time the partner is not debarred from transferring interest, ना ही हम वाई को अपना इंटरेस्ट ट्रांसफर करने से रोकते हैं। A partner's interest in the partnership can be regarded as an existing interest and tangible property which can be assigned. क्या लिखा है, जो पार्टनर का इंटरेस्ट होता है ना, शेयर होता है फर्म में, वो एक टेंजिबल प्रॉपर्टी की तरह होता है जिसको आप आगे किसी और को बेच सकते हो। तो बेसिकली ये वाला पैराग्राफ जो है बाद वाला, इसे आप थोड़ा सिंपल लैंग्वेज में लिख सकते हो, बाकी सारे ऊपर के पॉइंट्स आपको एज इट इज लिखने पड़ेंगे। क्लियर है? चलिए मूव करते हैं towards eighteen number of question. आपका एलएलपी का क्वेश्चन अब आ गया है। A and B were friends, now they have plans of setting up a supermarket in their locality. वो लोकेलिटी में अपना सुपरमार्केट खोलना चाहते हैं। अब वो कंफ्यूज है कि हम पार्टनरशिप पे जाएं कि एलएलपी पे जाएं। तो आप एक एडवाइजर की तरह, सीए साहब की तरह उन्हें डिफरेंसेस बताओ कि भाई देखो पार्टनरशिप में ऐसा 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 होता है और एलएलपी में ऐसा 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 होता है, अभी आप डिसाइड कर लो, ठीक है। तो एक एडवाइजर की तरह आपसे वो डिफरेंसेस मांग रहे हैं between two forms of communication, और जिसमें आप ये हाईलाइट करो कि पार्टनरशिप में क्या कंप्लायंसेज है, एलएलपी में क्या कंप्लायंसेज है, क्या पॉजिटिव्स है, क्या नेगेटिव्स है, ये सब बताओ। तो बेसिकली ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको यहाँ difference between partnership और एलएलपी देना है, सिंपल, ठीक है। कहानी की तरह दिख रहा है पर सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है इसमें। आइए देखते हैं comparison between LLP and partnership. आपको हमेशा डिफरेंस बिटवीन टेबल के फॉर्म में लिखना है, बेसिस और जिनका डिफरेंस लिखना है उनकी हेडिंग। सबसे पहले एक्ट, एलएलपी का लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट है, पार्टनरशिप फर्म का इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है। बॉडी कॉर्पोरेट, एलएलपी एक बॉडी कॉर्पोरेट मानी जाती है, एक अलग पहचान है इसकी लॉ की नजर में। पार्टनरशिप फर्म की कोई अलग पहचान नहीं होती, it is not a body corporate. Body corporate में क्या क्या आता है? बॉडी कॉर्पोरेट में आती है कंपनी इंडिया वाली, कंपनी फॉरेन वाली, एलएलपी इंडिया वाली और एलएलपी फॉरेन वाली, बस ये आते हैं बॉडी कॉर्पोरेट में। नेक्स्ट है आपका सेपरेट लीगल एंटिटी, एलएलपी की अलग पहचान होती है, मैंने कहा था पार्टनरशिप की नहीं अलग पहचान होती। क्रिएशन, एलएलपी को एक प्रोसेस से क्रिएट किया जाता है, प्रोसीजर है पूरा रजिस्ट्रेशन का, और पार्टनरशिप एग्रीमेंट से क्रिएट होती है, एक अग्रीमेंट आपको बनाना है और पार्टनरशिप डन है, ठीक है। रजिस्टर कराओगे तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है। आगे ये लिखा है एलएलपी का रजिस्ट्रेशन तो मैंडेटरी है, बनती ही रजिस्टर करके है, और एलएलपी का ना जब रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो उसकी एक अलग पहचान हो जाती है, तो आप एलएलपी को स्यू कर सकते हो, ठीक है, और एलएलपी अपने नाम से किसी को भी स्यू कर सकती है, केस कर सकती है। पर पार्टनरशिप में रजिस्ट्रेशन वॉलंटरी होता है, जरूरी नहीं होता। आपने एग्रीमेंट कर लिया, अब जरूरी नहीं आप रजिस्टर कराओ, और सिर्फ रजिस्टर्ड पार्टनरशिप ही स्यू कर सकती है। अगर आपने अपने आप को रजिस्टर नहीं कराया तो ना आप स्यू कर सकते हो, पर आपको कोई स्यू कर सकता है, ये हम पढ़ेंगे। क्लियर है? अगर पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर्ड है तो वो स्यू भी कर सकती है और स्यू उसे कोई कर भी सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो वो स्यू नहीं कर सकती, पर कोई उस पे केस तो तब भी कर सकता है। क्लियर? परपेचुअल सक्सेशन मतलब क्या पार्टनर्स या मेंबर्स से जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी एंटिटी पे, उसकी एग्जिस्टेंस से फर्क पड़ता है, तो एलएलपी में है नहीं। एलएलपी के पार्टनर्स अगर आ जाएं, चले जाएं, डेथ हो जाए, कुछ भी हो जाए, एलएलपी पे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन पार्टनरशिप में डेथ, इंसैनिटी, रिटायरमेंट, इन सब का फर्क पड़ता है। फर्म चाहे तो डिसॉल्व भी हो सकती है, पार्टनरशिप की कोई परपेचुअल सक्सेशन नहीं होती। क्लियर? तो ये थे आपके difference between partnership and LLP. तो ऐसे हम लोग एडवाइस कर देंगे अपने क्लाइंट को कि देखो ये ये पार्टनरशिप का, ये एलएलपी का, अब आप देख लो आपको क्या सूट करता है। क्लियर? अभी आप देखो छह पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं।
अगर क्वेश्चन आता है, आपका क्वेश्चन वैसे सिक्स या सेवन मार्क्स का ही आएगा, छः मार्क्स का आएगा छः पॉइंट लिख दो, सेवन का आएगा सेवन पॉइंट लिख दो। क्लियर? इस तरीके से आपको यहाँ पे करके चलना है। मेरा ये मानना है कि आप अगर आपको एक एक्स्ट्रा पॉइंट आता है तो आप एक एक्स्ट्रा पॉइंट लिख के चलेंगे यहाँ पे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 19 कंपनीज एक्ट 2013 से। क्वेश्चन 19 देखेंगे, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, थोड़ा पेशेंस से आप इसको पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है मिस्टर ध्रुव अपॉइंट किए गए थे as employ of Sunmoon timber private limited. बच्चों ये भी पीपी बुक का क्वेश्चन है, इनफैक्ट मैंने और क्वेश्चन नहीं बताया, मोस्टली क्वेश्चन हमारे पीपी बुक से ही हैं। तो मिस्टर ध्रुव ने, मिस्टर ध्रुव अपॉइंट हुए थे सनमून टिम्बर प्राइवेट लिमिटेड के एम्प्लॉय की तरीके, तरीके से, और शर्त ये थी on the condition that if he were to leave his employment, जब वो अपनी जॉब छोड़ेंगे, he will not solicit, मतलब attract the customers of the company. ठीक है। After some time he was fired from the company, कुछ टाइम के बाद उन्हें फर्म से निकाल दिया गया। उन्होंने अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करा under proprietorship and undercut Sunmoon timber private limited prices, मतलब उन्होंने सनमून टिम्बर प्राइवेट लिमिटेड के प्राइजेस को, प्राइजेस से अपने प्राइजेस कम रखे। अब क्या मतलब है इसका, वो तो कस्टमर को अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं ना। तो अभी मिस्टर ध्रुव का ना एक लीगल कंसल्टेंट था, उन्होंने एडवाइस किया कि देखो आप जो ये काम कर रहे हो ना, ये प्रोप्राइटरशिप में मत करो, ठीक है। On the legal advice from his legal consultant and to refrain from the provisions of breach of contract. क्यों क्यों कहा उसने कि आप ये प्रोप्राइटरशिप में मत करो, क्योंकि आपने तो अग्रीमेंट साइन किया है सनमून के साथ कि आप कस्टमर्स को अट्रैक्ट नहीं करोगे। अब आप ऐसा करोगे तो साफ साफ दिख रहा है कस्टमर अट्रैक्ट कर रहे हो, तो आप पे ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का केस हो जाएगा। एक काम करो, कंपनी बनाओ। तो ध्रुव ने क्या किया, एक कंपनी बनाई seven stars timber private limited, और उस कंपनी में अपनी वाइफ को और फ्रेंड को सोल शेयर होल्डर्स बना दिया, खुद नहीं बने। तो ध्रुव की तो एक प्रोप्राइटरशिप फर्म चल रही थी, एक कंपनी बनाई जिसमें वाइफ और फ्रेंड शेयर होल्डर्स थे। अब वाइफ और फ्रेंड की जो कंपनी थी ना सेवन स्टार्स, उसने ध्रुव के बिजनेस को टेक ओवर कर लिया। They take over the Dhruv's business and continued it, खरीद लिया मतलब। अब इस सनमून टिम्बर प्राइवेट लिमिटेड ने केस कर दिया सेवन स्टार्स पे कि तुमने तो, ये तो ध्रुव की ही कंपनी है और ध्रुव ने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट किया था कि वो तो मेरे कस्टमर्स को अट्रैक्ट नहीं करेगा, ये तो कर रहा है। Seven stars private timber private limited argued कि कॉन्ट्रैक्ट तो आपके और ध्रुव के बीच में हुआ था, ठीक है, हम तो एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, हम तो अलग है, हम अलग, ध्रुव अलग। Seven stars timber private limited has not violated the terms of agreement, हमने कोई एग्रीमेंट नहीं तोड़ा, ध्रुव थोड़ी ना कुछ कर रहा है, कंपनी कर रही है। अब आप बताओ रीजन देके, क्या ध्रुव और सेवन स्टार्स अलग अलग हैं, क्या उनकी कॉर्पोरेट फील लिफ्ट होगी या फिर उनकी सेपरेट लीगल एंटिटी रहेगी? समझते हो आप?
अब ये इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है देखो आप, मैं आपको एक बार एक्सप्लेन करती हूँ। एक थे ध्रुव, ध्रुव ने सन मून के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करा था कि जब मैं जॉब छोड़ूंगा तो मैं सॉलिसिट नहीं करूंगा कस्टमर्स को। अभी सनमून ने ध्रुव को निकाल दिया, ध्रुव ने अपना एक प्राइवेट काम स्टार्ट किया प्रोप्राइटरशिप में। फिर ध्रुव को किसी ने समझाया कि प्रोप्राइटरशिप में काम मत करो, आप कंपनी बनाओ। तो ध्रुव ने एक कंपनी बनाई सेवन स्टार्स, जिसमें ध्रुव की वाइफ और ध्रुव का फ्रेंड, ये दोनों क्या थे, शेयर होल्डर्स। और ये जो सेवन स्टार्स थी इसने ध्रुव के बिजनेस को खरीद लिया। तो बेसिकली ध्रुव भी इसी में आ गया, वो नाम नहीं लिखा था, ठीक। अभी ध्रुव सेवन स्टार्स के नाम से अपनी वाइफ और फ्रेंड के साथ मिलकर काम करने लग गया, जिसमें वो सनमून के लोगों को अट्रैक्ट करता था। तो सनमून ने सेवन स्टार्स पे केस कर दिया कि भाई ये तो गलत है, ध्रुव ने हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट करा था कि वो हमारे कस्टमर्स को अट्रैक्ट नहीं करेगा, पर वो तो कर रहा है। तो सेवन स्टार्स ने कहा भैया ध्रुव जाने आप जानो, हम तो सेपरेट लीगल एंटिटी है, हम तो कुछ भी कर सकते हैं। तो अब आप बताओ क्या ध्रुव और सेवन स्टार्स अलग है? बेसिकली वो ये पूछना चाहते हैं। आंसर is no, वो दोनों अलग नहीं है। लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील होगा। सिमिलर केस लॉ है Guilford Motor Limited versus Horne, उसमें भी यही हुआ था, ठीक है। जो हॉर्ने था उन्होंने अग्रीमेंट किया था गिलफोर्ड के साथ कि हम कस्टमर्स को अट्रैक्ट नहीं करेंगे, बाद में वो कंपनी बना के कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर रहे थे। सेम केस है, इसलिए सीधा सीधा केस लॉ लग जाएगा। आप बोलोगे कि ध्रुव और कंपनी अलग नहीं मानी जाएगी, जो कंपनी काम कर रही है माना जाएगा ध्रुव ही काम कर रहा है और ध्रुव गलत काम कर रहा है, हेंस ध्रुव को गलत काम करने से रोका जाएगा, ठीक है। It was decided by the court in case of Guilford Motor Limited versus Horne if the company is formed simply as a device to evade legal obligation. Company आपने बनाई है सिर्फ और सिर्फ लीगल ऑब्लिगेशन अवॉइड करने के लिए। Though in this though this is only limited as discrete circumstances, court can pierce the corporate veil. हालांकि बहुत ही रेयर होता है ऐसे, पर इन केसेस में कोर्ट जो है वो कॉर्पोरेट व्हील को लिफ्ट कर सकती है, पियर्स कर सकती है। जो पर्दा है between the company and the owners उसको उठा के कंपनी और ओनर्स को एक ही नज़र से देख सकती है। बेसिकली कंपनी के एक्ट के लिए कौन जिम्मेदार माना जाएगा? Share holder. In other words, if the company is mere sham or cloak, the separate legal entity can be disregarded. अगर कंपनी जो है वो सिर्फ शैम है, क्लॉक है, सिर्फ एक धोखे के लिए बनाई गई है, तो सेपरेट लीगल एंटिटी को नजरअंदाज किया जाएगा। On considering the decision taken in Guilford Motor Limited versus Horne and on the basis of the fact given, it is clear that Seven Stars Private Limited was formed just to evade legal obligation of agreement. Agreement से बचने के लिए बनाई थी बस, ठीक है, जो ध्रुव और सनमून के बीच में था। Hence Seven Stars Timber Private Limited is a sham or a cloak and the separate legal entity between Dhruv and Seven Stars should be disregarded. Thus जो सेवन स्टार्स टिम्बर लिमिटेड है वो सिर्फ शैम है, क्लॉक है, मतलब सिर्फ नकली है, वो असली की नहीं है, मेन काम नहीं है उसका कुछ, वो सिर्फ बनी है लीगल ऑब्लिगेशन अवॉइड करने के लिए। इसलिए हम ध्रुव और सेवन स्टार्स का जो सेपरेट लीगल एंटिटी उसे नजरअंदाज करेंगे। सेवन स्टार्स टिम्बर के काम के लिए ध्रुव ही जिम्मेदार माना जाएगा और ध्रुव ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि उसने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है।
देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी आपका कंपनीज एक्ट से है। ए के प्राइवेट लिमिटेड ने बोरो करे थे thirty six crore from B K finance limited. तो ए के ने बीके से थर्टी सिक्स करोड़ का लोन लिया था। मेमोरेंडम में लिखा था, ए के के मेमोरेंडम में लिखा था कि मैक्सिमम अमाउंट ऑफ लोन तीस करोड़ ही हो सकता है। अब आप बताओ whether A K private limited is liable to pay his debt. Basically जो ट्रांजैक्शन हुई है क्या ये वैलिड है? आंसर इज नो, क्योंकि ये M O A memorandum of association के स्कोप से बाहर है। दिस इज अल्ट्रा वायर्स, और जो ट्रांजैक्शन अल्ट्रा वायर्स होती है वो वॉइड होती है। बीके लिमिटेड अपना पैसा वसूल करने के लिए एके लिमिटेड को फोर्स नहीं कर सकता। AK limited is not liable. Clear? अभी आपसे पूछे क्या रेमेडी है। अभी बीके लिमिटेड ना जिस डायरेक्टर ने लोन लिया था ना उसके अगेंस्ट केस कर सकता है, या फिर कोर्ट में जाके स्टे ऑर्डर ले सकता है, बस अपना पैसा डायरेक्टली वापस नहीं मांग सकता। कोर्ट में जाके क्या कहेगा कि एके लिमिटेड के डायरेक्टर ने मुझसे गलती से छत्तीस करोड़ का लोन लिया है, तो कृपया आप उन्हें रोके, उन्हें ये छत्तीस करोड़ यूज करने से स्टॉप करें। क्लियर? आइए, this case is governed by doctrine of ultra vires. Ultra vires का डॉक्ट्राइन जो है वो कहता है कि भैया देखो, कोई भी काम जो आपने, जो कंपनी ने beyond the power of the company किया है, काम किया है, वो एमओए के स्कोप से बाहर है, तो वो कंप्लीटली वॉइड है, उससे कंपनी बिल्कुल भी बाइंड नहीं होती है। ना कंपनी को आप स्यू, स्यू कर सकते हैं, ना कंपनी आपको स्यू कर सकती है। दिस इज बिकॉज जो एमओए है वो कंपनी का चार्टर होता है, मेन डॉक्यूमेंट होता है। It defines constitution and scope of power. MOA scope of power define करता है, कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करता है। कंपनी अपने प्रोविजंस जो उसने एमओए में लिखे हैं उससे बाहर नहीं जा सकती, ठीक है, कितना ही जरूरी क्यों ना हो। Hence any agreement ultra vires the company shall be fully null and void. क्या एके प्राइवेट लिमिटेड को पैसा चुकाना पड़ेगा? आंसर इज नो, ठीक है, क्योंकि ये ट्रांजैक्शन बिल्कुल वॉइड है। As per the fact given, AK Private Limited borrowed thirty six crore from BK Finance Limited, which is beyond its borrowing power of thirty crore. MOA में साफ साफ लिखा था तीस करोड़ तक का ही लोन ले सकते हो। और बेटा जो एमओए होता है ना, ये पब्लिक को दिखता है, तो आप कंपनी से ट्रांजैक्शन करने से पहले उसका एमओए पढ़ के जाया करो, ताकि पता लग जाए कि भैया तीस करोड़ का ही लोन अलाउड है, यानी कि छत्तीस करोड़ की जो मैं ट्रांजैक्शन कर रहा हूँ ये बिल्कुल गलत है। Hence the contract for borrowing of thirty six crore being ultra vires the MOA is void. AK private limited को अपना प-, वो पैसा चुकाने की जरूरत नहीं है, तो गलती बीके की है ना, उसे एमओए पढ़ के आना चाहिए था। लीगल पोजीशन क्या अवेलेबल, लीगल रेमेडी क्या अवेलेबल है? In the light of the legal provision positions explained above, BK finance limited can not enforce the transaction और कोई रेमेडी अवेलेबल नहीं होगी अपना पैसा वापस लेने के लिए। हाँ, पर बीके फाइनेंस लिमिटेड एक्शन ले सकती है डायरेक्टर्स के अगेंस्ट। अभी कंपनी तो इंसान नहीं है ना जो उसने लोन लिया है, लोन तो किसी डायरेक्टर ने लिया है, तो उस डायरेक्टर के अगेंस्ट केस कर सकती है, क्योंकि अब ये personal liability of the directors हो गई कि जो अमाउंट उसने बोरो किया है वो वापस करे, और उसकी मर्जी है भैया, कंपनी तो नहीं करेगी, डायरेक्टर तो का देखो आप कैसे करना है।
Besides, BK Finance Limited may take recourse to the remedy by means of injunction. Injunction means stay order. Court में जाके अपील कर सकते हैं कि देखो जज साहब डायरेक्टर ने मुझसे ऐसे गलत लोन लिया है तो आप बोलो कि इसको यूज ना करें, कंपनी को ये पैसा यूज करने से रोको, इफ फिजिबल, इफ पॉसिबल। हालांकि बहुत कम चांसेस हैं, जज साहब यही कहेंगे कि आप एमओए पढ़ के क्यों नहीं गए, आपकी गलती है, बट फिर भी बीके फाइनेंस लिमिटेड चाहे तो एक बार कोर्ट में ऐसा अपील कर सकता है, राइट। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, अगेन कंपनीज एक्ट का ही है। माइक एलएलसी, ये भी हमारे पीपी बुक का बच्चों, माइक एलएलसी सिंगापुर में इनकॉर्पोरेट हुई थी, ऑफिस था उनका पुणे में। तो अब आप बताओ एनालाइज करके, क्या माइक एलएलसी फॉरेन कंपनी है? Is it the foreign company? Also आप फॉरेन कंपनी का मीनिंग देना है। बेटा फॉरेन कंपनी क्या होती है? जो कंपनी फॉरेन में, इंडिया के बाहर इनकॉर्पोरेट हुई है, बनी है और इंडिया में काम कर रही है। तो माइक एलएलसी कंपनी सिंगापुर में बनी है और इंडिया में काम कर रही है, तो फॉरेन कंपनी है, सीधा सीधा। आइए पहले आप वही प्रोविजन बता दो, फॉरेन कंपनी का meaning, definition, it means any company और बॉडी कॉर्पोरेट इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया और जिसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है, चाहे खुद काम करे, चाहे एजेंट के थ्रू काम करे, चाहे फिजिकली काम करे, चाहे इलेक्ट्रॉनिकली काम करे, चाहे किसी भी मोड में काम करे, बनी बाहर है, काम इंडिया में कर रही है, फॉरेन कंपनी है। और काम बस ऐसा नहीं है कि इंडिया में प्लेस ऑफ बिजनेस है, काम करना बहुत जरूरी है। बने फॉरेन में हो, इंडिया में एक बिल्डिंग बना के छोड़ दी, that is not a foreign company. India में काम कर रहे हो, बिजनेस एक्टिविटी कर रहे हो, तब फॉरेन कंपनी माना जाएगा। तो माइक एलएलसी का तो साफ साफ लिखा है, कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है, प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है, पुणे में है, तो ये फॉरेन कंपनी है। क्लियर है? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का क्वेश्चन है बेटा, ये न्यूली ऐड हुआ है तो बहुत ध्यान से इसको पढ़ना है आपको। सचिन ने खरीदे थे 1000 KG of rice from Saurabh for rupees 1,50,000 on 3 months credit. Credit means उधार पे। और इस पर्पस के लिए, फॉर दिस पर्पस, सचिन ने प्रोमिसरी नोट दिया था to Saurabh on the same date, payable after 3 months. तो सचिन ने सौरभ से 1000 केजी राइस खरीदे और सौरभ को प्रोमिसरी नोट लिख के दिया 3 महीने के लिए कि 3 महीने बाद I promise to pay you this this amount. On the date of maturity, जब मैच्योरिटी की डेट आई, जिस दिन पेमेंट की डेट आई, प्रोमिसरी नोट डिसऑनर हो गया। सौरभ ने केस फाइल कर दिया अमाउंट मा-, मांगने के लिए, प्लस जो केस वेस की फीस लगी है, जो इतना उसका खर्चा लगा है सब बनाने करने में, इसका सब मांग लिया उसने। Referring to the provisions of the Negotiable Instrument Act, whether amount could be recovered by Saurabh from Sachin, बताओ क्या सौरभ अपना पैसा रिकवर कर सकता है सचिन से? बताएंगे। Answer is yes. सौरभ अपने 1,50,000 रिकवर कर सकता है, वकील का जो खर्चा वो लेना चाहता है वो भी रिकवर कर सकता है, साथ में उसे 18% का इंटरेस्ट भी मिलेगा। लॉ कहता है वो 18% तक का इंटरेस्ट भी क्लेम कर सकता है। आइए एक बार हम रीड कर लेते हैं प्रोविजंस में क्या लिखा है।
According to section double one seven यानी कि one one seven of the Negotiable Instrument Act, the compensation payable in case of dishonour of promise, तो बेसिकली डिसऑनर का ये क्वेश्चन है। The compensation payable in case of dishonor of promissory note or bill of exchange or check by any party liable to any holder shall be determined by following rules. जो compensation payable है वो कैसे determine होगा? Following rules से determine होगा। Holder is entitled up to the amount due upon the instrument together with expenses properly incurred in protesting, presenting, noting. क्या होता है कि बिल को प्रेजेंट करने में या इंस्ट्रूमेंट को प्रेजेंट करने में जो खर्चा आया, नोटिंग और प्रोटेस्टिंग होता है जब डिसऑनर हो जाता है उसके बाद डॉक्यूमेंट्स पे स्टैंप लगता है, तो उसमें जो खर्चा है ये सब रिकवर कर सकता है। जब पर्सन दूसरी प्लेस पे रहता है, इंस्ट्रूमेंट दूसरी प्लेस पे पेबल है, वो दूसरी प्लेस पे रहता है, मतलब कंट्रीज का डिफरेंस है, तो फॉरेन एक्सचेंज रेट का डिफरेंस भी वो क्लेम कर सकता है। नेक्स्ट है an endorser, endorser who being liable has paid the amount due on the same is entitled to the amounts of paid with interest at 18% per annum from the date of payment until tender or realization thereof. क्या लिखा है देखो, ध्यान से सुनना आप। सपोज ए ने बी को प्रॉमिसरी नोट लिख के दिया, बी ने वो प्रॉमिसरी नोट आगे सी को दे दिया, एंडोर्स कर दिया। सी ड्यू डेट पे पैसा मांग रहा है, ए तो पैसा नहीं दे रहा, पर बी पेमेंट कर देता है। जो ये एंडोर्सर है जो पेमेंट कर रहा है, ये ए से रिकवर कर सकता है अपना पूरा amount together with 18% per annum का इंटरेस्ट, राइट। तो वही लिखा है कि अगर एंडोर्सर ने पूरा अमाउंट पे किया है तो ये इंटरेस्ट कहाँ से मिलेगा? जिस दिन बी ने सी को पे किया है उस दिन से लेकर जिस दिन बी ए से पैसा रिकवर करेगा उस दिन तक का इंटरेस्ट वो क्लेम कर लेगा, राइट। आइए, an endorser who being liable has paid the amount due on the same. Endorser अब लाइबल हो जाता है, जो मेन पर्सन लाइबल नहीं है। भाई सी को अगर ए से पैसा नहीं मिला वो तो बी को ही बोलेगा ना, तो अगर उसने पेमेंट कर दिया तो 18% पर एनम के हिसाब से वो ए से पैसा रिकवर कर सकती है together with all the expenses, जो भी उसे खर्चा लगा डिसऑनर में। तो इस बेसिस पे देखा जाए तो सौरभ अपना पैसा क्लेम कर सकता है, प्लस खर्चे जो एडवोकेट वगैरह के फीस वो क्लेम करना चाहता है वो क्लेम कर सकता है, और इंटरेस्ट भी क्लेम कर सकता है, राइट। I hope ये बिल्कुल क्लियर है आपको। तो वो बिल्कुल अपने पैसे रिकवर कर पाएगा इंटरेस्ट के साथ। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 23। ए ने परचेज की है वॉच बी से और उसने बदले में प्रॉमिसरी नोट दिया है कि प्रॉमिसरी नोट क्या होता है? Basically it is a written promise, writing में हम लिख के प्रॉमिस करते हैं कि मैं अमाउंट पे कर दूंगा। तो ए ने वॉच खरीदी बी से और बदले में प्रॉमिसरी नोट लिख के दे दिया कि ओके मैं पैसा दे दूंगा, which was payable on demand. में जो प्रॉमिसरी नोट था वो पेबल ऑन डिमांड था, बट कोई स्पेसिफिक प्लेस ऑफ पेमेंट उस पर मेंशन नहीं थी। On maturity B did not present the promissory note for payment. अबे promissory note payable on demand था, मतलब जब प्रेजेंट किया, जब जब भी मांगेगा तब ए को पैसा देना पड़ेगा।
On maturity B did not present the promissory note for payment. Due date आ गई, जिस दिन पेमेंट थी उस दिन की डेट आ गई, पर बी ने प्रेजेंट नहीं किया। As the promissory note was not duly presented, whether A would be discharged from liability. अभी बी ने तो प्रेजेंट नहीं किया ए के सामने कि भैया पे करो अमाउंट, क्या ए को पे नहीं करना है क्या अमाउंट? बताओ आप। आंसर is नहीं, बिल्कुल नहीं, ए को पे करना पड़ेगा। ए डिस्चार्ज नहीं हो गया अपनी लायबिलिटी से। क्यों? क्योंकि इंस्ट्रूमेंट था पेबल ऑन डिमांड और इंस्ट्रूमेंट पे कोई प्लेस ही मेंशन नहीं था कहाँ पे प्रेजेंट करना है, तो बेटा बी कहाँ प्रेजेंट करता बताओ, है ना। इन this case अगर बी प्रेजेंट नहीं कर पाया है इंस्ट्रूमेंट को, प्रॉमिसरी नोट को, तो भी ए को पेमेंट करनी पेंडिंग रहेगी। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये प्रेजेंटमेंट ऑफ इंस्ट्रूमेंट का क्वेश्चन है, न्यूली एडेड टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आईसीएआई ने RTP में देख के भी ये बात क्लियर कर दी कि भैया टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। अब प्रेजेंटमेंट, वैसे तो कोई भी डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करना, प्रेजेंट करना मतलब भैया डॉक्यूमेंट दिखा के बोलो कि लाओ पेमेंट करो, बहुत जरूरी होता है। पर क्लियर किया है स्पेसिफिकली आपको कि अगर promissory note payable on demand है और कोई प्लेस मेंशन नहीं है, कोई स्पेसिफिक प्लेस आपने पेमेंट की डिसाइड नहीं की है, इन that case presentment जरूरी नहीं है, ठीक है। बाकी केसेस में अगर प्रेजेंटमेंट ना की जाए, जो इंस्ट्रूमेंट प्रेजेंट ना किया जाए, तो जो पेयर है वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाता है, उसे अमाउंट पे नहीं करना पड़ता। लेकिन अगर प्रॉमिसरी नोट ऑन डिमांड है और अगर प्लेस प्रॉपर्ली मेंशन नहीं है और वो इंस्ट्रूमेंट अगर प्रेजेंट ना किया जाए, तो जो है ए वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज नहीं होगा, तो जो पेमेंट करने वाला था बंदा वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज नहीं होगा, राइट। आइए देखते हैं। Section 64 of the Negotiable Instrument Act provides promissory note, bill of exchange and check must be presented. Check present होना मतलब तीनों चीज प्रेजेंट होना जरूरी है ताकि सामने वाला पेमेंट कर पाए। प्रॉमिसरी नोट के केस में मेकर प्रॉमिस कर, पेमेंट करता है, बिल ऑफ एक्सचेंज में एक्सेप्टर पेमेंट करता है, चेक में ड्रॉई पेमेंट करता है, ठीक है। तो ये लोग पेमेंट कर पाए इसके लिए जरूरी है कि इंस्ट्रूमेंट प्रेजेंट हो, बाय और on behalf of holder. Holder खुद भी प्रेजेंट कर सकता है, उसके बिहाफ पे कोई और भी प्रेजेंट कर सकता है। In default of such presentment, अगर प्रेजेंटमेंट नहीं हुई तो अदर पार्टी लायबल नहीं होगी। और फिर बताया है कि प्रोवाइडेड that जहां पे promissory note payable on demand है और वो not payable at a specified place है, प्लेस मेंशन नहीं है, तो प्रेजेंटमेंट जरूरी नहीं है। On the basis of above law provision and fact of the case, although non-presentment of promissory note normally तो डिस्चार्ज कर देती है मेकर को अपनी लायबिलिटी से, पर इस केस में हमने ये केस एक्सेप्शन में कवर होता है, हेंस ए डिस्चार्ज नहीं होगा, वो लायबल रहेगा इवन दो बी ने प्रेजेंटमेंट नहीं किया है, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आईसीएआई ने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि जो न्यूली एडेड टॉपिक है, न्यूली एडेड चैप्टर्स में, चैप्टर तो न्यूली एडेड है ही आपका, इंटर से फाउंडेशन में आया था, साथ के साथ कुछ टॉपिक्स इसमें नए ऐड हुए हैं जो पहले इंटर में भी नहीं थे, तो वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप करके जाओगे। उनमें से एक है प्रेजेंटमेंट और दूसरा है आपका कॉम्पनसेशन। दोनों के ही क्वेश्चन आईसीएआई ने आपको RTP में दिए हैं। सो आई एम श्योर आपको सारे क्वेश्चंस बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। क्वेश्चंस को आपको दोबारा से खुद से भी प्रैक्टिस करना बेटा, खाली वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा, ठीक है। RTP से आप क्वेश्चन आंसर्स लर्न करेंगे, राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, RTP से उसे चेक करेंगे, अपने आप को इवेलुएट करेंगे, तभी आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट मानी जाएगी। आई होप ये RTP डिस्कशन आपको फ्रूटफुल लगा है। फटाफट से बेटा अपनी फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। चैनल पर नए हो बेटा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आज का सेशन हम एंड करते हैं बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, जय श्री श्याम।